Hello students, welcome to EduHap। मैं हूं शुभम गुप्ता और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं क्लास टेंथ Geography का second chapter forest and wildlife resources. इस चैप्टर को आपको पढ़ाने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि कुछ चीजें डिलीट कर दी गई है, ठीक है। इस साल एनसीईआरटी ने जो अपडेटेड चैप्टर PDF डाला था उसमें से कुछ पोर्शन डिलीट किया गया है। तो जैसे मेरे पास ये एक पुरानी बुक है, मैं आपको बताता हूं क्या डिलीट किया गया है क्योंकि आप लोग नई के हिसाब से पढ़ेंगे। फिलहाल आप ध्यान दीजिए कि forest and wildlife resources ये चैप्टर अब और छोटा कर दिया गया है। देखिए एनसीईआरटी और cbse का मानना है कि बच्चे का फोकस कॉन्सेप्ट पर होना चाहिए और मैं भी हमेशा वो मर्म और अर्थ की ही बात करता हूं। आप कॉन्सेप्ट समझ जाइए, बाकी दुनिया भर की पचास थ्योरी बक, उससे तुमको क्या करना है। तुम बस कॉन्सेप्ट को समझो और उसको आगे इंप्लीमेंट करो, और ताकि तुम्हारे पीरियड्स कम होंगे। अगर चैप्टर्स की, चैप्टर्स की लेंथ थोड़ी कम होती है तो उनको पढ़ाने के लिए जो पीरियड्स चाहिए वो भी थोड़े कम होंगे। तो जो बचे हुए पीरियड्स है वो प्रोजेक्ट वर्क में या इंटरडिसिप्लिनरी प्रोजेक्ट में तुम उसको अच्छी तरीके से यूज कर सकते हो। खैर, पुरानी बुक्स में क्या होता था, यहाँ पे पेज के लास्ट में, ये जो पूरा पेज है इसके लास्ट पोर्शन में राइट हैंड साइड सबसे नीचे सम एस्टिमेट सजेस्ट दैट ऐसा अच्छा खासा कोई पैसेज दिया था, some estimate suggest that you know ten percent, वो सब वो सब अभी डिलीट कर दिया है। अब आपको क्या पढ़ना है देखो मैं बताता हूँ। ये एक पेज कट किया, दो पेज कट किया, तीन पेज कट किया, साढ़े तीन पेज करीब कट कर दिया, और सीधा अब आप आ जाते हो इस टॉपिक पे, conservation of forest and wildlife India. Anyways, ये पूरी CBSE SIMPLIFIED सीरीज जो है 2023 टू 24 के लेटेस्ट सिलेबस के ऊपर ही बेस्ड है। तो आप आ जाओ forest and wildlife resources के ऊपर, ठीक है। तो चलिए शुभारंभ करते हैं आपके इस चैप्टर का। Forest है ना, Forest की इमेज भी आपको दिख रही होगी, forest and wildlife resources. तो ये जो आपका चैप्टर है पूरा का पूरा forest and wildlife resources, ये चैप्टर आपका एक काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये भाषण आप हर लेक्चर में कहीं ना कहीं सुनते होंगे। ये चैप्टर जो है इस चीज़ के लिए इम्पोर्टेंट है, इस चैप्टर में हम ये पढ़ने वाले हैं, उस चैप्टर में हम वो पढ़ने वाले हैं। नहीं, मैं आज आपको ये बताता हूँ इस चैप्टर में आप क्यों ये चैप्टर पढ़ रहे हैं। Forest and wildlife resources, जंगल जंगल पता चला है, वो फूल खिला है, वो गाना तुमने सुना होगा, उससे इस चैप्टर का कोई लेना देना नहीं है। पर जंगल जंगल तुम्हें पढ़ना है, Forest क्या होते हैं, wildlife resources. हालांकि वाइल्ड लाइफ का एक इंपॉर्टेंट उन्होंने क्लासिफिकेशन तो हटा दिया, फिर भी वाइल्ड लाइफ में प्रोजेक्ट टाइगर हो गया, और तुम देखोगे कि बहुत सारे जानवर है, जैसे, जैसे चिनकारा क्या होता है, घड़ियाल क्या होते हैं, एक टाइप के क्रोकोडाइल्स एक तरीके से आप कह सकते हो। तो बहुत सारे जानवर हैं, उनका हैबिटेट लॉस हो रहा है। प्रोजेक्ट टाइगर के ऊपर अलग से क्वेश्चन आ जाता है, वो मैं तुमको टाइम टू टाइम बताता रहूँगा कि तुमने ये टॉपिक पढ़ा, यहाँ से ये सवाल बनता है, आप उसको तैयार कीजिएगा उसी वक्त और क्लास में ही आंसर याद करना है।
देखिए, अपार्ट फ्रॉम that ये चैप्टर वास्तव में ही सद्भावना के बारे में है, ये कोई भाषण नहीं है, ये इस चैप्टर का सत्य है। ये चैप्टर इस बारे में है कि, कि वो जो एक सत्य है और एक ही है परमात्मा, जो वो वाला जो टॉपिक है, ये चैप्टर वास्तव में उस बारे में है। ये चैप्टर इस बारे में है कि आप अगर किसी जंगल के या किसी पेड़ के बारे में बात कर रहे हैं तो जो इंक्लूसिवनेस है, आप सबने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। आप बेवकूफ़ स्टूडेंट थोड़ी हैं, कोई बेवकूफ़ से बेवकूफ़ भी व्यक्ति होगा तो उसे इतना तो पता होगा कि हाँ वो एक फूड साइकिल करके होता है, एक फूड चेन भी होती है कि अगर मान लो कि अगर हिरण घास को खाती है और हिरण को शेर खाता है, वैसे है, है ना, सांप चूहे को खाता है, चूहे को वल्चर खाता है, तो ईगल खाती है, इस तरीके से पूरा का पूरा साइकिल चल रहा है। तो कोई एक भी प्राणी हट गया तो साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा। हम बायोडाइवर्सिटी में रहते हैं, हर किसी का इंपॉर्टेंस है, every being is dependent and connected with another being. पर सच तो ये है कि इस भाषण वाले को, ये आप अज्ञानी हो क्योंकि आप सिर्फ भाषण जानते हो। जब तक फल में रस ना हो, आप अगर एक सेब खा रहे हो और मिठास महसूस ना हो मुंह के अंदर, आप एक आम खा रहे हो और वो जूस ना निकले स्वीट मुंह के अंदर, तो वो आम निष्फल है ना। वह जीवन जन्म निरर्थक है जिसमें प्रभु के प्रति प्रेम ना हो, निष्फल वह विद्या बल वैभव जिससे जग का उपकार ना हो। इस चैप्टर की भावना यह है, अगर आप ध्यान से समझेंगे तो इसको आप बहुत ठीक से समझेंगे कि हम जो है, हम अगर कहते हैं कि प्रोजेक्ट टाइगर हाँ इंपॉर्टेंट है, क्यों? वो लोग कहते होंगे कि प्रोजेक्ट टाइगर चलाओ वेस्टर्न लोग, क्योंकि प्रोजेक्ट टाइगर कल को खत्म हो जाएगा तो बुक में दिखाना पड़ेगा, देखो टाइगर ऐसे दिखता था। हम और आप ये बात क्यों कहते हैं? क्योंकि उसको भी जीने का उतना ही अधिकार है जितना मुझे और तुम्हें। अगर ये चीजें तुम्हें भाषण लग रही है तो अभी छोड़ दो और कोई दूसरा वीडियो देख लो जाके। पर मैं अपना एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं चाहता जो बिना मर्म समझे, बिना कुछ महसूस किए बस चैप्टर पढ़े जा रहे हैं। वो लोग नहीं होते जो लाइफ में ना खुश है ना दुख है, बस जिए जा रहे हैं जिंदगी, जिन्होंने कभी कुछ एक्सपीरियंस नहीं किया। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट से कहता हूं, knowledge is not about facts, it is about realisation. ज्ञान तथ्यों में नहीं होता, अनुभव में नहीं होता, अनुभव में होता है। ज्ञान तथ्यों में नहीं होता, अनुभव में नहीं, अनुभव में होता है। जिसने अनुभव नहीं किया उसने कभी कुछ किया नहीं अपने जीवन में। तो नॉलेज, ट्रूली नॉलेजेबल पर्सन कौन है? जो भले ही गांव का एक कम पढ़ा लिखा व्यक्ति हो, पर वो जीवन का हर पड़ाव जान चुका है। तुम्हारे दादाजी तुमसे कम पढ़े लिखे होंगे पर तुमसे ज्यादा ज्ञानी है। क्यों? क्योंकि वो अनुभवी हैं, उन्होंने लाइफ में अलग-अलग चीजें एक्सपीरियंस की है, महसूस की है, और इस भावना में ही ज्ञान होता है। इस चीज को समझना। तो forest and wildlife resources की भावना क्या है, ये चैप्टर आपको एज ए टेंथ स्टैंडर्ड का स्टूडेंट जो मेरे ख्याल से चौदह पंद्रह सोलह साल का है, उसको ये बताने के बारे में कि वो क्रूर ना बने, वो इस चीज को समझे कि भले कोई छोटा सा छोटा व्यक्ति भी क्यों ना हो, अरे जानवरों की बात छोड़ो, तुम्हारे क्लास में कोई ऐसा स्टूडेंट होगा जो कम नंबर लेके आता होगा और तुम उपहास उड़ाते होगे, तुम हीरो बनते होगे।
कई स्टूडेंट्स को मैं देखता हूं, तो वो यदि तुम्हारा आचरण है तो तुम इस चैप्टर को पढ़ के शायद कुछ सीख पाओ इस चैप्टर से, apart from the rubbish text book knowledge. So it is very important, ladies and gentlemen, that we change the, the dimensions of how we study. Shubham sir teaches not about the facts and figures, but he teaches about the emotions and the values, because these values will take you higher in life. Forest and wildlife resources, क्या पढ़ेंगे आप इस चैप्टर में? चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखते हैं, बुक खोल के बैठे हो ना, क्या है, मैं पीपीटी तो लाया हूं, लेकिन देखो, we share this planet with millions of other living being starting from micro organisms and bacteria, lichens या लिचन्स जो भी आप कहो, to banyan trees, elephants and blue whales. This entire habitat that we live in has immense biodiversity. देखो एक चीज इस चैप्टर के शुरू में ही समझ जाओ, अगर कोई प्रजाति कम हो रही है, अगर तुम्हारे देश में घोड़ों की संख्या अगर गिर रही है, टाइगर की जैसे गिर रही थी, मानो घोड़े, घोड़ों की आबादी कम हो रही है, किसी भी अगर स्पीशी की आबादी कम हो रही है तो हैबिटेट का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है उसमें। हैबिटेट मतलब क्या, जहां वो रहते हैं। सर तो जंगल में ही रहते हैं? नहीं, जैसे शेर अक्सर बड़े-बड़े घास के मैदानों में पाए जाते हैं, वो पहाड़ी जंगलों में शेर उतने नहीं दिखाई देंगे तुमको, लायन वहां नहीं दिखाई देगा। कई जानवर होते हैं, अब जैसे स्नो लेपर्ड तुमको थार डेजर्ट में थोड़ी दिखाई देगा। <laughs> अरे कोई सेंस बनती है इस बात की? तो हर एनिमल का अपना एक स्पेसिफिक जो है हैबिटेट होता है। अब जो दरियाई घोड़े होते हैं वो वहीं पे दिखाई देंगे जहां पे थोड़ा मोड़ा पानी हो, पानी के अंदर नहीं डूबते, but they like to stay in muddy areas. तो जिस एरिया में वैसा एनवायरनमेंट होगा वो तुमको वहीं पर मिलेंगे। तो वही वो आपको कह रहे हैं कि हैबिटेट बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राणी जहां पे रह रहा है। दो कारण अभी समझ जाओ, चाहे वो कुछ भी पूछे, इस प्राणी, इस, अ, टाइगर की पॉपुलेशन का, प्रोजेक्ट टाइगर में एक पॉइंट लिख सकते हो, टाइगर पॉपुलेशन के लिए वो डिक्लाइन हो रही थी, उसके लिए प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया, ठीक है साहब, पर टाइगर्स की पॉपुलेशन क्यों कम हो रही थी? तो हंटिंग था, पोचिंग था। हंटिंग मतलब शिकार करना, पोचिंग मतलब क्या होता है कि जानवरों को अगवा कर लिया जाता है, या क्या किया जाता है कि उनके बॉडी पार्ट्स को सेल किया जाता है। हंटिंग कई लोग अपने शौक के लिए करते हैं, पोचिंग पैसा कमाने के लिए किया जाता है। हंटिंग हो गया, जबरदस्ती जंगलों में घुस जाते हैं, गैर कानूनी तरीके से रिजर्व Forest में भी घुस जाते हैं। तो हंटिंग हो गई, पोचिंग हो गई, प्लस टाइगर के बोन्स का इस्तेमाल करके बहुत मेडिसिन बनाई जाती है, वो सारी चीजें यहां पर हो गई साहब। तो यही सब चीजें हैं जो होती रहती है, ठीक है। हंटिंग, पोचिंग और एक क्या था, सब दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं, चाहे किसी भी जानवर के डिक्लिनेशन ऑफ पॉपुलेशन के बारे में पूछे। हैबिटेट लॉस, आपने खबरें सुनी होंगी कि जानवर जंगल छोड़ के शहर में आ जाते हैं। क्यों आते हैं? वहां पे उनका, उनके जंगल तुम काट रहे हो, दूसरा जंगल है भी तो वहां पे, वहां पे उनके लिए खाना नहीं है। एक तो हैबिटेट लॉस होता है, ठीक है, साथ ही साथ क्या होता है वहां पे उनके पास अप्रोप्रिएट फूड नहीं अवेलेबल होता है, ठीक है।
तो ये कुछ चीजें हैं, फटाफट इस चैप्टर में आगे बढ़ते हैं। जहां बताऊंगा वहां सवाल साइड बाय साइड लिखते रहिएगा। शुभम सर के लेक्चर्स ऑडिटोरियम नहीं है तो क्लास में ही आंसर याद करने की कोशिश करेंगे। Conservation of forest and wildlife, ठीक है, ये हेडिंग जो है आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया हो, दिया है, बिल्कुल फर्स्ट पेज पे दिया होगा, देखना नीचे राइट हैंड साइड में। कोशिश यही है कि टेक्स्ट बुक के हिसाब से आपको चैप्टर पढ़ाया जाए, क्योंकि अल्टीमेटली किसी कोई भी ग्रंथ जो है वही आपकी टेक्स्ट बुक से बढ़कर हम भी नहीं है। क्यों? क्योंकि हम भी वही पढ़ा रहे हैं या कोई और भी वही पढ़ा रहा है जो बुक में लिखा गया है। हाँ, अगर मैं खुद का अपना कोई बुक छाप के पढ़ाता तो अलग बात होती, पर क्योंकि मैं बुक के रेफरेंस से पढ़ा रहा हूं तो बुक को फॉलो करना मेरा धर्म है, ठीक है। Conservation of forest and wildlife in India, कि क्या हम सीख सकते हैं, why do we need to conserve our forest and wildlife, ये सवाल आपके मन में आता है। हो सकता है ये सवाल खुदा ना खास्ता बोर्ड एग्जामिनेशन में या यूनिट टेस्ट में क्वेश्चन के फॉर्म में भी आ जाए। हमें जो है जानवरों को, वाइल्ड लाइफ को, Forest को, फ्लोरा को, यानी कि पौधों को, पेड़ पौधों को और जानवरों को, ट्री और एनिमल स्पीशीज को बचाना है। क्यों बचाना है, क्यों कंजर्व करना है? तो इसके दो क्रिस्प प्रिसाइज पॉइंट्स मैं आपको बताता हूं कि कभी ये सवाल आपके सामने आए तो तुरंत आप उसका जवाब दे सकते हैं अच्छे से। मतलब आप ऐसे ऊपर ऊपर की वेग बातें नहीं कर रहे होगे कि आ, हमको Forest और वाइल्ड लाइफ बताना है क्योंकि हम उसके बिना सर्वाइव नहीं कर सकते। लॉजिक क्या है इसके पीछे? ये बहुत वेग पॉइंट्स है, हवाई फायर कर रहे हो। प्रिसाइज पॉइंट्स क्या है जो आपके बुक में लिखे हैं? Conservation preserves the ecological diversity and a life support system like water, air and soil. Ecological diversity और सपोर्ट सिस्टम, चलो तुमको इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी भी नहीं लिखनी है तो सपोर्ट सिस्टम जरूर लिखना। हमको जीवित रखने के लिए जो पानी है साहब, मछलियों का बहुत ज्यादा योगदान है उस पानी को जीवंत बनाए रखने में। वो पानी जीवित है, वो कोई नॉन लिविंग थिंग नहीं है, वो बेवकूफ लोग कहते होंगे। वो मिट्टी जो है, soil is not a non living thing, वो मिट्टी जीवित है। उस मिट्टी को जीवित बनाने में बहुत सारे जो डीकम्पोजर्स हैं, बहुत सारे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, उनका बहुत बड़ा रोल है। अगर ये सब खत्म हो जाएंगे तो सॉइल को जीवंत कौन रखेगा? तो आप इस चीज को ठीक से समझिए कि एक बहुत important reason because of which we need to conserve, हमें बचाना है जंगलों को और पेड़ पौधों को। We need to conserve forest and wildlife resources because it preserves ecological diversity and it also preserves our life support systems. या ऐसा लिख देना, it supports our life support system, like food water air लिख दो, सॉइल वाटर एयर कुछ भी है ना, जो मन में आए लिख दो। Food water air, water air soil, यहां पे क्या लिखा है, वाटर एयर सॉइल, ठीक है। गलती से मैंने वाटर की जगह, माफ कीजिए, गलती से अगर मैंने वाटर की जगह फूड लिख दिया, फूड एयर सॉइल लिख दिया, तो भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वैसा का वैसे ही रहेगा। अरे तुम्हारी मैडम को सब थोड़ी पता है, अरे समझ रहे हो।
ठीक है, कभी भी अपने आंसर्स लिखने से डरना नहीं चाहिए। बेहतरीन स्टूडेंट वही है, थोड़ा नॉलेज, थोड़ी इंग्लिश, थोड़ा कॉमन सेंस। जिसने सर के पढ़ाए हुए आंसर में अपने कलर्स नहीं भरे, समाज ने उसको कभी बेहतरीन स्टूडेंट नहीं कहा है। ठीक है, तो कंजर्व क्या है रीजन? पहला रीजन नहीं देखेंगे हम, क्या है conservation of for, why do we need to conserve? वो जंगल और पौधे क्यों बचाए हम, जानवरों को क्यों बचाए? Number one, they preserve ecological diversity and our life support systems like water, air, soil. ठीक है, दूसरा क्या है, जेनेटिक डाइवर्सिटी आपको देखने के लिए मिलेगी कि साहब अब अरे होता है ना, मगरमच्छ में भी अलग-अलग तरीके के मगरमच्छ हैं, मछलियों में तो कितनी अलग-अलग प्रकार की मछलियां हैं, पक्षियों में भी कितने अलग-अलग प्रकार के पक्षी हैं। तो आप समझने की कोशिश कीजिए, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी यानी कि वेरिएशन मिलेंगी। तुम किसी आइसक्रीम की दुकान पे जाते हो तो वहां अलग-अलग फ्लेवर है साहब, वहां पे चॉकलेट फ्लेवर है, वेनिला फ्लेवर है, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है, अरे रसमलाई फ्लेवर भी आजकल लोग निकाल रहे हैं। <laughs> तो मतलब अलग-अलग फ्लेवर्स है, प्लस और वेरिएशंस उसमें भी होते हैं। कोन वाला आइसक्रीम चाहिए कि कप वाला आइसक्रीम चाहिए कि स्टिक वाला आइसक्रीम चाहिए। मैं आइसक्रीम की रेडी नहीं लगाता, लेकिन तुम समझो इस बात को, ठीक है, कि डाइवर्सिटी मिलेगी, जेनेटिक डाइवर्सिटी। तो दो कारण, महत्वपूर्ण कारण जो हमने समझे साहब क्या है, एक तो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, ठीक है, जिसकी वजह से है ना D I V dot diversity समझना, और आपके लाइफ के सपोर्ट सिस्टम्स जो हैं, ठीक है, आपके लाइफ के सपोर्ट सिस्टम्स को भी प्रिजर्व करता है इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, और आपके लाइफ के सपोर्ट सिस्टम्स को प्रिजर्व करता है Forest और वाइल्ड लाइफ, इसीलिए उनको कंजर्व करना जरूरी है। आपके लाइफ के सपोर्ट सिस्टम्स क्या है, वाटर, एयर, सॉइल, ठीक है, ये है। ऑन टॉप ऑफ that, अ, हमने एक और क्या देखा, साथ ही साथ इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी के साथ जेनेटिक डाइवर्सिटी भी करता है। अब इसको आप अपने हिसाब से एक्सप्लेन कर देना कि आपको बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट भिन्न भिन्न प्रकार की आपको क्या देखने के मिलेंगी, स्पीशीज देखने के लिए मिलेंगी, है ना। अगर एक स्पीशी खत्म हो गई तो नहीं बचाओगे तो खत्म हो जाएंगे, अगर उनका शोषण करते रहोगे, एक्सप्लॉइट करते रहोगे तो खत्म हो जाएंगे। तो उनको बचाने के लिए हमें कंजर्व करना पड़ता है साहब, ठीक है, समझ गए। कल को कोई भी पूछे Forest और वाइल्ड लाइफ क्यों कंजर्व करना है, ecological diversity supports a life support system like land, water, air. Number two है ना, वो जेनेटिक डाइवर्सिटी भूल गए, ठीक है, ऐसा लिख देना कि it, it also provides us to you know have a ample of different species together. It, it है ना कि अब कोई भी स्पीशी खत्म नहीं हुआ है, हो सकता है मेरी इंग्लिश, सॉरी, हो सकता है तुम्हारी इंग्लिश मुझसे बेटर हो, तो अपने हिसाब से लिखना। मर्म क्या है, तुम्हें भिन्न भिन्न प्रकार के जानवर दिखने के लिए मिलेंगे, उसी को जेनेटिक डाइवर्सिटी कहते हैं। Ecological diversity, life support system, genetic diversity, ठीक है। विश्वास रखना कि तुम्हें आंसर याद हो गया, तुम बेहतरीन स्टूडेंट हो, नहीं भी याद होगा तो एक नंबर कटेंगे हमें, हम यहाँ पे साहब उसके लिए नहीं आए, हम बेहतरीन स्टूडेंट्स हैं, हम अपना आंसर लिखेंगे और ये आंसर तुम्हें याद रहेगा, ठीक है।
ऑलराइट, क्लियर है? वही वो देखो जो पूरा चैप्टर है, मतलब वो जो पूरा पैराग्राफ है तुम्हारे फर्स्ट पेज पे, conservation of forest and wildlife, उसके फर्स्ट पैराग्राफ का सार है ये पूरा। उसके बाद एक आता है इंडियन वाइल्ड लाइफ एक्ट, ठीक है, वो तुम्हें यहाँ पे देखना है। इसी में, इसी टॉपिक में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या होता है, इंडियन वाइल्ड लाइफ एक्ट भी इसको कहते हैं। प्रोटेक्शन ब्रैकेट में लिखा जाता है कि कई लोग प्रोटेक्शन नहीं बोलते हैं, I W A लिख देते हैं, इंडियन वाइल्ड लाइफ एक्ट। कायदे से इस एक्ट का पूरा नाम Indian wildlife protection act है, so we can call it I W P A, Indian wildlife protection act. क्यों? इसके कुछ प्रिस, क्रिस्प और प्रिसाइज पॉइंट्स हैं, वो मैं आपको बताता हूं, उन पॉइंट्स को आप देखिए। An all India list of protected, sorry ऊपर से शुरू करते हैं, वॉज इंप्लीमेंटेड इन 1972, 1972 में एक्ट आया था for protecting habitats of certain species. देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था, जैसे घोड़ों की अगर जनसंख्या कम हो रही है तो उसके दो बड़े कारण होंगे, एक तो उनको खाना नहीं मिल रहा है वहां पे, दूसरा बड़ा कारण क्या होगा कि हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। इसका ये मतलब नहीं कि हंटिंग और पोचिंग बड़े कारण नहीं है, हंटिंग भी बहुत बड़ा कारण है किसी जानवर की आबादी कम होने का, पर मैं इसलिए इसको अलग से स्पेसिफाई कर रहा हूं हैबिटेट डिस्ट्रक्शन को, क्योंकि हंटिंग और पोचिंग तो सबके मन में आता है, तो वो आंसर तो आप लिख ही दोगे। ये दो पॉइंट्स अलग से याद करो तो दो और दो चार हो जाएंगे। हंटिंग, पोचिंग, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, है ना, लॉस ऑफ फूड, ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है जिसकी वजह से हैबिटेट मतलब वो जानवर जहां पर रहता है, जिस एरिया में रहता है, वैसा एरिया ही नहीं छोड़ोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। ठीक है साहब, जंगल छोड़ोगे ही नहीं तो जानवर कहाँ रहेंगे। हम अक्सर देखते थे कि पहले पक्षी जो है अक्सर पेड़ों पे घोंसला बनाए जाते थे, वो भी उनको कोई शौक नहीं है साहब कि तुम्हारे घर को गंदा करके तुम्हारे घर पे वो घोंसला बनाए, उनकी भी मजबूरी समझिए कि पेड़ तो तुमने सब काट दिए, जो थोड़े मोड़े पेड़ हैं वो उतने मजबूत नहीं है। पक्षी किस पेड़ पे घोंसला बनाता है? जिसकी टहनियां मजबूत हो, जिसके पत्ते भारी हो, जैसे आम के, पीपल के, बरगद के, वटवृक्ष, महामहिम भीष्म वटवृक्ष थे, कहाँ के? कुरुवंश के। खैर, तो कि बहुत तेज हवा बहे तो वो उड़ ना जाए उसका घोंसला, उसके बच्चे गिर ना जाए। वैसे तुमने जो पेड़ छोड़े हैं वो भी कोई बहुत वटवृक्ष टाइप तो नहीं छोड़े, तो उनकी भी मजबूरी है। तो आप समझने की कोशिश कीजिए कि हैबिटेट मतलब वो अगर डिस्ट्रॉय करोगे तो ये एक इंपॉर्टेंट रीजन होता है apart from hunting and poaching. खैर, तो हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना Indian wildlife protection act 1972 में, इसके तहत क्या क्या हुआ एंड ऑल इंडिया, ये ईयर याद रखिएगा साहब, ये ईयर एक बार बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा गया है। When was the IWPA, when was the Indian Wildlife Protection Act implemented or passed? <clears throat> 1972। क्या लिखोगे आप इसमें? 1972। क्लियर है? अरे हाँ या ना? बहुत बढ़िया, यहां स्टार मार्क करते हैं। And all India list of protected species was also published under this. ठीक है, एक ऑल इंडिया लिस्ट निकाली गई कि ये, ये जो जानवर है साहब ये प्रोटेक्टेड है, इनको लीगल प्रोटेक्शन है। अब अरे जैसे किसी इंसान को लीगल प्रोटेक्शन होता है, किसी के साथ चोरी करोगे या फिर आ, मतलब किसी के साथ मारपीट करोगे तो तुम्हारे ऊपर केस हो सकता है, लीगल एक्शन लिया जा सकता है। तो जो लीगल प्रोटेक्शन इंसानों को दिया जाता था अब वो एक्सटेंड करके वो सेम लीगल प्रोटेक्शन अब जानवरों को भी दिया जाने लगा कि इनके जान की भी कीमत है। तुम ये मत समझो जानवर है तो जानवर को इंसान थोड़ी है, नहीं, जानवर है तो भी ये हमारे समान है। एक ब्रह्म है, एक सत्य है, एक ही है परमात्मा, बताया था, याद है ना, इस विश्व के कण कण में। तो उसी फिलॉसफी को थोड़ा ध्यान रखते हुए किया, ठीक है। तो अब उसमें और मुझ में भेद है फिजियोलॉजिकल लेवल पे, पर essentially we are one and the same. जैसे एक वो नहीं होता, एक जैसे पानी बह रहा है तो उसमें लहरें बहुत सारी होती हैं, कोई लहर बड़ी होती है, कोई छोटी होती है। जो बड़ी लहर होती है अक्सर वो चार छोटी लहरों को दाब देती है, लेकिन सच तो ये है कि उस लहर का कुछ नहीं गया, ना उस लहर को कुछ मिला ना उस लहर का कुछ गया, क्योंकि एसेंशियली वो सब पानी है। <laughs> खैर तुम्हें याद आने दो। And all India list of protected species was published under this, giving legal protection to certain species. जो मैंने आपको बताया लीगल प्रोटेक्शन जो इंसानों को दिया जाता था, लीगल प्रोटेक्शन उनको दिया गया। Many national parks and wildlife sanctuaries were also set up. National park setup किए गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सेटअप की गई। The central government also announce several projects like Project Tiger protecting certain animals. ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर एग्जाम्पल मत लिखना, प्रोजेक्ट टाइगर थोड़ा मतलब इसके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बाद में आया था, ठीक है, पर बहुत सारे और भी प्रोजेक्ट्स हैं जो उन्होंने लॉन्च किए। In further notifications of the, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, शुभम सर अगर कह रहे हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट है। In further notifications of the same act, even insects even insects and plants were added in the list of protected species. इस एक्ट में दो बार बदलाव किए गए, इनफैक्ट तीन बार बदलाव किए गए अगर आप बुक ठीक से पढ़ेंगे। मैं सिर्फ आपको दो बता रहा हूं। अब ये साल आपको याद नहीं रखने हैं, 1986 और 1991, आपको साहब सिर्फ 1972 याद रखना है जब ये एक्ट पास हुआ था, बस। इस एक्ट को पहले पास किया 1972 में, फिर बाद में इस एक्ट में चेंजेस किए गए, यानी कि एक्ट को ऐसा नहीं कि हटा दिया गया, एक्ट में बदलाव किए गए। तो 1986 में किया एक बदलाव, 1991 में किया। इन बदलाव में उन्होंने क्या किया कि इस एक्ट का नाम है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, पर वाइल्ड लाइफ में क्या सिर्फ जानवर आते हैं? नहीं, विल्डरनेस में, वाइल्ड में तो पेड़ भी रहते हैं, जंगल में पेड़ भी है, खाली जानवर थोड़ी है, तो उनको भी लो। तो इंसेक्ट्स को भी याद रखिएगा, शुरू में जब ये एक्ट पास हुआ, बेहतरीन स्टूडेंट्स हुए जिसको डिटेल्स पता हो, शुरू में जब डिटेल क्या है कि शुरू में जब ये एक्ट पास हुआ तो सिर्फ वाइल्ड लाइफ के ऊपर ही था, मतलब सिर्फ जानवरों के ऊपर था। बाद में इस एक्ट में जो फर्दर और नोटिफिकेशंस आए या और अपडेट्स किए गए, उस हिसाब से इंसेक्ट्स को like certain butterflies, certain moths और कई प्लांट स्पीशीज को भी, शुरू उन्होंने 5 प्लांट की स्पीशीज से किया था, कई इंसेक्ट्स को और इवन प्लांट स्पीशी को भी। अब तुम सोचो कि मच्छर जैसे कोई इंसेक्ट को भी अगर तुम प्रोटेक्ट करने की कोशिश करो तो इसका मतलब है कि अब तुम जागरूक हो चुके हो, तुम समझते हो कि हर किसी का इंपॉर्टेंस है, क्योंकि अल्टीमेटली जैसा आपको पता है ये एक बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी भी जिसको कहते हैं, याद रखना बायोडाइवर्सिटी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या है, एक ही बात होती है। क्लियर है? ठीक है, ये, ये वाला भी कर लो, फर्स्ट पेज पे तुमको ये भी दिख रहा होगा बायोडाइवर्सिटी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ये मैंने नहीं पढ़ा है, ये मैं पढ़ाता हूं अभी, ठीक है। फिलहाल ये देख लो, Indian wildlife protection act, सीधा क्वेश्चन आता है 3 नंबर का, आप सौभाग्यशाली हैं तो हो सकता है 5 नंबर का भी क्वेश्चन आ जाए। ये प्रीसाइज पॉइंट्स मैं आपको दे देता हूं, ठीक है। The Indian wildlife protection act was implemented in 1972 for protecting habitats of certain species. And number 2, an all India list, एक ऑल इंडिया लिस्ट दी थी प्रोटेक्टेड स्पीशीज की, ऑल इंडिया लिस्ट रिलीज की। इस लिस्ट के जितने भी स्पीशीज है, नंबर 3 सबको लीगल प्रोटेक्शन दिया गया। नंबर 4 बहुत सारी national parks, wildlife sanctuaries. Number 5 central government ने, और ये भी लिखना वेरियस स्टेट गवर्नमेंट्स ने बहुत सारे एनिमल स्पेसिफिक प्रोजेक्ट्स निकाले, कुछ एनिमल्स या स्पीशीज को स्पेसिफिकली बचाने के लिए, है ना, जैसे प्रोजेक्ट टाइगर था, वैसे अलग-अलग प्रोजेक्ट्स थे। और लास्ट में लिख सकते हो कि जो सेकंड पॉइंट में ऑल इंडिया लिस्ट थी, जो ऑल इंडिया लिस्ट रिलीज की गई थी Indian wildlife protection act के अंदर, इस लिस्ट के फर्दर, इसी, सॉरी, इस एक्ट के, Indian wildlife protection act, इस एक्ट के फर्दर अपडेट्स के द्वारा इस लिस्ट में अब प्लांट्स और मैं कह सकता हूं, इंसेक्ट्स को भी ऐड कर दिया गया। वही वो आपको यहां पर बताते हैं, ठीक है, कि आपने क्या किया, प्लांट्स को और इंसेक्ट्स को भी ऐड किया, ठीक है। Even insects beginning to find a place in the conservation planning in the notification under Wildlife Act of 1980 and 1986. Several hundred butterflies, moths, beetles and one dragonfly have been added. 1991 for the first time plants were also added starting with 6 species. ठीक है, मेरे से एक गलती हुई थी, 5 स्पीशीज से नहीं 6 स्पीशीज से उन्होंने शुरू किया था प्लांट्स को, ठीक है। जब प्लांट्स को भी ऐड किया तो 6 स्पीशीज से शुरू किया, ऑलराइट ना, 5 से नहीं। तो Indian wildlife protection act के बारे में हमें क्या है, हम तो कोशिश करेंगे साहब कि अभी जो हो वो उसको कोशिश करें। Indian wildlife protection act के बारे में क्या क्या याद आ रहा है, 2 या 3 तो कम से कम याद आ रहे होंगे, अभी याद करना है कम से कम 50% आंसर, 6 में से कम से कम 3 पॉइंट्स तो याद करने हैं, प्रिसाइज पॉइंट्स लिख के उसको तीनों को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर दोगे, 3 पॉइंट्स तुम्हारे बन जाएंगे। Indian wildlife protection act was passed या फिर इंप्लीमेंटेड लिख देता हूं मैं, पास्ड या इंप्लीमेंटेड इन 1972, ठीक है। 1972 में एक्ट पास हुआ था, इसके जरिए क्या हुआ था, प्रोटेक्शन दिया गया था हैबिटेट को, है ना। बहुत सारी जो स्पीशीज थी उनके हैबिटेट को क्या दिया गया था, बहुत सारी स्पीशीज के हैबिटेट को प्रोटेक्शन दिया गया था, ठीक है। उसके अलावा क्या याद आ रहा है आपको? सर मुझे ना, सर मुझे लास्ट पॉइंट डायरेक्ट याद आ रहा है कि हमने ऑल इंडिया लिस्ट में एक further notifications of the same act all India list में अब प्लांट्स और इंसेक्ट्स को भी ऐड कर दिया। क्या मैं लास्ट पॉइंट लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हो, कोई क्रोनोलॉजी नहीं है कि ये सर ने पहले ये लिखा तो ये बाद में है, बुक में सेकंड पॉइंट ये है तो मुझे भी आंसर कॉपी में सेकंड पॉइंट ये लिखना है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। मैं ये भी लिख सकता हूँ इसी एक्ट के अंदर an all India list was released, ठीक है, एक ऑल इंडिया लिस्ट रिलीज की गई थी जिसमें आ, काफ़ी सारे स्पीशीज थी, ठीक है, बहुत सारी स्पीशीज थी जिनको क्या दिया गया था, लीगल प्रोटेक्शन दिया गया था कि आप कानूनी तौर पे प्रोटेक्टेड है, आप इनके साथ कोई भी छेड़छाड़ करेंगे तो आपको कानूनी एक्शन, लीगल पेनल्टी एक्शन आपको फेस करना पड़ सकता है, है ना। तो एन ऑल इंडिया लिस्ट वो थी। और क्या याद आ रहा है, मैं डायरेक्ट ये वाला लास्ट पॉइंट लिख दूंगा कि इसी एक्ट के जो I W P है, Indian wildlife protection act में जो फर्दर नोटिफिकेशंस आए थे, क्या Indian wildlife protection act में जो फर्दर नोटिफिकेशंस आए थे उस उसकी वजह से क्या हुआ कि इसमें इंसेक्ट्स, अब एक दो इंसेक्ट्स का नाम लिख दो, मॉस्क्यूटो मत लिख देना बे, हाँ, बटरफ्लाइज लिख दो, मॉथ्स लिख दो, है ना, ड्रैगन फ्लाई एक, ठीक है, इंसेक्ट्स और साथ ही साथ प्लांट स्पीशीज को भी ऐड कर दिया गया, ठीक है। प्लांट में शुभम सर ने गलती से पांच बताया था, पर कितना, तीन दहिया, तीन दहिया तीस होता है, तीन दुहिया थ्री इंटू टू सिक्स, ठीक है, छः प्लांट स्पीशीज से शुरू किया गया। और कुछ भूल रहे हैं क्या? नहीं सर मुझे तो ये दो पॉइंट्स ही ठीक से याद आ रहे हैं मिला जुला के, ठीक है, कि दोनों को मिला के एक पॉइंट हो गया। और क्या लिख सकता हूँ मैं Indian wildlife protection act में? सोचने की कोशिश करते हैं। 1972 में पास हुआ, लीगल प्रोटेक्शन दिया गया। हाँ, बहुत सारी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज खोल रही हैं, ठीक है। तो और सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं अलग अलग प्रोजेक्ट टाइगर की तरह अलग अलग स्पेसिफिक जानवरों को बचाने के लिए। तो दो पॉइंट्स और यहाँ पे ये आ गए, ठीक है। जैसे कि क्या, जैसे कि एक और पॉइंट हमको क्या याद आया कि सेंट्रल, मैं सीजी लिखता हूँ और एसजी यानी कि स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, ठीक है। क्या है, बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं। कैसे प्रोग्राम्स हैं? एनिमल स्पेसिफिक प्रोग्राम्स है, स्पेसिफिक एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। और क्या है, और एक पॉइंट मुझे याद है कि आ, बहुत सारे नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है खोली की गई, खोली गई थी, ठीक है। बहुत सारे नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तो ये सब आप प्रोविजंस लिख सकते हो in the Indian I W P A, that is the Indian wildlife protection act. तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये आंसर आपने याद कर लिए। अब फर्स्ट पेज पे आ जाइएगा, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या होता है, ठीक है, व्हाट इज बायोडाइवर्सिटी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी वो देखते हैं, ठीक है।
याद रखिएगा बायोडाइवर्सिटी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक ही होता है, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी क्या होता है, what is biodiversity? 1 mark में अगर क्वेश्चन या 2 मार्क्स में आता है, what do you mean by biodiversity, give its examples. इसी बायो को थोड़ा सा एक्सपैंड करके जब वो बायोलॉजिकल कर देते हैं, बायोलॉजिकल का बायोलॉजी का ही शॉर्ट फॉर्म बायो है, तो ये हो जाता है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। तो कभी भी घबराइएगा मत, बायोडाइवर्सिटी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो है साहब, they are one in the same, एकम सत्यम, सत्य एक ही है साहब, विप्रा बहुता वदंती, लोग अलग अलग तरीकों से व्यक्त करते हैं, आप चाहे ये कहे या ये कहे, बात एक ही चीज के बारे में हो रही है। ऑलराइट, सो बायोडाइवर्सिटी या बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या है, इसके लिए भी मैं आपको क्रिस्प प्रिसाइज पॉइंट्स देता हूं, ठीक है। तो बायोडाइवर्सिटी क्या है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या है? Biodiversity is immensely rich in wildlife and cultivated species, diverse in form and function, but closely integrated through multiple networks. अब इसको हिंदी में समझ जाओ, जब आप कोई चीज़ समझ जाते हो ना तो फिर उसको याद नहीं करना पड़ता, आपको आधा याद हो जाता है अपने आप, और फिर बच्चा डरता भी नहीं है कि मुझे कॉन्सेप्ट तो पता है, वो अपने तरीके से भी लिख सकता है, है ना। हमेशा याद रखना मेरी इस बात को। क्या है biodiversity? Wildlife and cultivated species. देखो कल्टीवेट किसको किया जाता है? पौधों को। अरे कल्टीवेशन सुना होगा ना तुमने, ये कल्टीवेशन वो कल्टीवेशन, टी कल्टीवेशन है ना, कॉफ़ी प्लांटेशन में कल्टीवेशन यानी कि पौधों को। सो वाइल्ड लाइफ यानी कि जानवरों के बारे में बात हो रही है, कल्टीवेटेड स्पीशीज यानी कि पौधों के बारे में बात हो रही है। पेड़ पौधों को भी हम जीवित मानते हैं, इतना तुम अग्री करते हो। पेड़ और पौधे है ना, और जानवर, और हम, हम सब क्लोजली कनेक्टेड हैं एक दूसरे से। तो वाइल्ड लाइफ यानी कि जानवर, कल्टीवेटेड स्पीशीज पेड़ पौधे, diverse in form and function, जो बहुत डाइवर्स है। जानवरों में भी बहुत डाइवर्सिटी है, है ना, उड़ने वाले अलग है, तैरने वाले अलग है, दौड़ने वाले अलग हैं, ठीक है। पौ-, पेड़ पौधों में भी बहुत डाइवर्सिटी है कि मतलब अलग-अलग तरीके के पेड़ पौधे हैं, ठीक है। सो दोनों में diversity. So wild life and देखो फॉर्म मतलब किस तरीके की डाइवर्सिटी, फंक्शन यानी कि उसके अलग-अलग काम है, ठीक है। तो आप समझिए बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या है, what do you mean by biodiversity? Biodiversity refers to an immensely rich wildlife and cultivated species which are diverse in form and function but are closely interconnected या इंटीग्रेटेड, कुछ भी लिखो, इंटीग्रेटेड लिख दो, डिपेंडेंट, uh, कनेक्टेड लिख दो, इंटीग्रेटेड, कनेक्टेड, इंटरकनेक्टेड, एक ही बात है, जो मल्टीपल नेटवर्क से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि देखो सब जानवर एक दूसरे से क्यों जुड़े हुए हैं, क्योंकि सबका एक लॉजिक है। अगर किसी एक के साथ भी कुछ बुरा होगा तो उसका असर दूसरे के ऊपर होगा, दूसरे के साथ कुछ बुरा हुआ तो उसका असर तीसरे के ऊपर होगा। तो आपको ये चीज समझनी होगी, सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। ये मेरे शब्द नहीं है पर जिनके हैं बहुत सही है। जो एक करता है उसका असर सब पर होता है और जो सब करते हैं उसका असर भी एक पे होता है। So we are all interconnected and we are all interdependent on each other, no matter what, ठीक है। तो conservation of forest and wild, what is, what is biodiversity? Come on ladies and gentleman, what is biodiversity, what is biological diversity?
Biodiversity refers to you know plants and animals, ठीक है, या बुक में कैसा लिखा था, biodiversity refers to the wild life and the cultivated, cultivation किसका, पौधों का होता है। So biodiversity refers to wild life and cultivated species diverse in form and function, which are diverse in form and function but are closely interconnected, integrated, are closely connected या क्लोजली इन सिंक। एकम सत्यम विप्रा बहुधा वदन्ति, एक ही सत्य को विद्वान अलग-अलग तरीकों से व्यक्त करते हैं। सत्य को अलग-अलग तरीके से व्यक्त करने से सत्य नहीं बदल जाता, उसी तरीके से एक आंसर को अलग-अलग तरीके से लिखने से आंसर नहीं बदलता साहब। हमें क्या लिखना है, व्हाट इज बायोडाइवर्सिटी, शुरू से शुरू करेंगे। What is biodiversity, what do you mean by biological diversity? Give certain examples. Biodiversity refers to the wildlife and the culti या the cultivated and the wildlife species which are diverse in form and function but are closely integrated through multiple networks with each other. This is known as biodiversity. Example, दो तीन पेड़ का नाम दे देना, दो तीन जानवरों का नाम दे देना, ये बायोडाइवर्सिटी का अच्छा खासा एग्जाम्पल है, ठीक है। इसी तरीके से आप अपना आंसर बना सकते हो। What is biodiversity? Biodiversity refers to, क्या है सर मैं भूल गया, याद नहीं आ रहा, कोशिश करो थोड़ा सा सोचो। बायोडाइवर्सिटी क्या याद किया था? Through wild life and cultivated species, wild life and cultivated species. और क्या था सर याद नहीं आ रहा, सोचो सोचो क्या था। Wild life and cultivated species, बार बार सोचेंगे, बार बार सोचेंगे, हो सकता है मुझे भी आंसर याद ना हो, पर बार बार सोचेंगे, आंसर मन में ही है कहीं ना कहीं। What do you mean by biodiversity or biological diversity? Biodiversity refers to wildlife and cultivated species closely, आप कह सकते हो diverse in form and function but closely integrated with one another through multiple networks. Clear है? मैं तुम्हारा गुरु हूं कम से कम इस वीडियो के लिए तो, लेकिन मैं भी आंसर्स भूल जाता हूं, मैं भी इंसान हूं, मैंने भी जो आंसर्स पहले पढ़े थे या मुझे जो चीज़ें कभी मैंने कोई फिल्म देखी मुझे अच्छे से उसकी स्टोरी याद थी, मेरे से मैं भी कभी-कभी बाद में भूल जाता हूँ। लेकिन पता है एक बेहतरीन इंसान में और एक थोड़े कम बेहतरीन इंसान में क्या अंतर होता है? बेहतरीन इंसान विफलता से नहीं डरता, वो अपना आंसर खुद वो थोड़ा सा लिख देगा कुछ ना कुछ, उसके मन में ना भी नहीं आ रहा, वो थोड़ा सोचेगा, जवाब उसके मन में ही है, जवाब नहीं आएगा तो खुद को कोसेगा नहीं, ठीक है। कुछ भी हो, बायोडाइवर्सिटी बार बार, अरे बार बार क्यों बोल रहे हो सर, बार बार मैं भूल जाऊं तुम्हें नहीं भूलना। What is biodiversity? Biological diversity, biodiversity और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी रेफर्स टू, फिर भूल गए फिर याद करेंगे, रेफर्स टू क्या है, साथ में बोलो, इसको हटा देता हूं तो तुम इसको देख देख करके बोलते रहोगे। हाँ, बायोडाइवर्सिटी और biological diversity refers to you know various wildlife and cultivated species diverse in form and function but which are closely interconnected और integrated through multiple networks with each other. ठीक है, बस बहुत बढ़िया।
चलिए फिर ये एक मेरे मन में मलाल नहीं रहना चाहिए था कि मैंने नहीं पढ़ा है। और हो गया Indian wildlife protection act, I think you are, you are very well versed with it. I W P A कब पास हुआ? 1972। लिख दोगे इतना, बस चैंपियन स्टूडेंट बन जाओगे तुम, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। हाँ, उसके बाद कुछ जानवर देख लो, हंगुल किसको बोलते हैं, चिंकारा किसको बोलते हैं, पूछते हैं। तीन ही नाम याद रखने हैं, बाकी फालतू का नाम नहीं याद रखना है, ठीक है। One horn rhinoceros, Kashmir stag, Asiatic cheetah, ठीक है, एशियाटिक लायन, माफ कीजिए, एशियाटिक चीता भी है लेकिन वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल, सॉल्ट वाटर, अगर बहुत ज़्यादा नीचे नाम लिखे हैं आपको नहीं दिख रहे हैं तो माफ कीजिएगा। फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल है यहाँ पे, ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है और ये घड़ियाल है। ये एक प्रकार के मगरमच्छ आप कह सकते हैं, एग्जैक्टली ऐसे ही मगरमच्छ होते नहीं है, ठीक है। घड़ियाल जो है ये इनकी, इनका मुंह मगरमच्छ जैसा नहीं होता, इनका मुंह बहुत पतला और लंबा होता है, पक्षी के, पक्षी के चोच जैसा लगता है। ये बहुत प्यारे और बहुत शांत स्वभाव के होते हैं, लेकिन, अ, इनकी प्रजाति, माफ़ कीजिए, अ, प्रजाति कहना गलत होगा, इनकी संख्या जो है वो दिन पर दिन कम होती जा रही है, ठीक है। इनफैक्ट आपके बुक में एक, अ, न्यूज़पेपर की कटिंग भी दी होगी, उसमें लेफ्ट साइड में कहीं लिखा होगा घड़ियाल ऑन द ब्रिंक, यानी कि उनकी आबादी कम होती जा रही है, ठीक है। इसमें हंगुल आपको याद रखना है क्योंकि cbse ने एक बार ऐसा क्वेश्चन पूछा था कि which one of the following animals is known by the name hangul, या which one of the following is hangul. उसमें ऑप्शन दे देंगे one horn rhinoceros, chinkara, sorry one horn rhinoceros, monkey, आ, और ये क्या था, Kashmiri stag, the great Indian bustard. तो उसका नाम क्या है? तो हंगुल किसको बोलते हैं? कश्मीर स्टैग। तीन नाम आपको याद रखने हैं। हंगुल, हंगुल किसका नाम है? कश्मीर स्टैग का। दूसरा आपको और कौन से नाम याद रखना है? एक याद रखना है ब्लैक बक, चिंकारा, सैलमोन भाई <laughs> और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, गोदावन, ठीक है, जिसको कहा जाता है गोदावन, यानी कि द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में बात हो रही है। चिंकारा यानी कि काला हिरण <laughs> मेरे को, मेरे को हंसी आती है पढ़ाते वक्त, ठीक है। तो काला हिरण ये है आपका ब्लैक बक, ठीक है, चिंकारा, और है ना, चिंकारा को चिंगारी दोगे तो फिर कोर्ट में जाना पड़ सकता है। तो कश्मीरी स्टैग हंगुल, ठीक है। तो हंगुल कौन है? कश्मीर स्टैग। ये पूछ चुके हैं बोर्ड एग्जामिनेशन में, ध्यान दीजिएगा, केवल तीन नाम आपको दे रहा हूं, हंगुल, ठीक है, कश्मीर स्टैग हो गया, और वो किसको चिंगारी देने से जेल में जाते हो, ची से चिंगारी, ची से चिंकुर, ची से कुछ तो नाम होगा, ऑप्शन में होगा, कुछ लिख देना, क्या नाम था, चिंकारा, हाँ चिंकारा, ची से चिंगारी, ची से चिंकारा। चिंगारा कौन है? जिसको चिंगारी देके जेल में जाते हो तुम, ब्लैक, ब्लैक बक। और द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को गोदावन, ठीक है, गोदावन। ऑलराइट, क्लियर है? तीन नाम क्या? हंगुल, चिंकारा, गोदावन। हंगुल, चिंकारा, गोदावन। चाहिए तो नोट कर लो। हंगुल यानी कि कश्मीरी स्टैग, ठीक है, कश्मीर में कदाचित ये पाए जाते होंगे। चिंकारा यानी कि ब्लैक बक, काला हिरण, और गोदावन यानी कि the great Indian bustard. Clear है? बस तुम, तुम बहुत बेहतरीन स्टूडेंट हो साहब, तुम्हें क्या, ये देख लो बाघ है ये, these are majestic creatures.
हाँ, अगर आप कभी जू वगैरह में गए होंगे, आपने किसी टाइगर को देखा होगा, मैजेस्टिक, क्या चमक होती है बॉडी में natural, but they are very deadly too at the same time, ठीक है। प्रोजेक्ट टाइगर, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। शुभम सर अगर बोल रहे हैं कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोजेक्ट टाइगर, अब प्रोजेक्ट टाइगर में देखते हैं। Project Tiger is one of the most successful wildlife campaigns in the world, was launched in 1973। देखो आपको याद होगा जब हम IWPA Indian wildlife protection act पढ़ रहे थे तो उसमें हमने एक पॉइंट देखा था कि many you know animal specific projects were launched, जैसे project tiger. Indian wildlife protection act कब पास हुआ था? 1972, बहत्तर में। उसके ठीक एक साल बाद, कल को अगर ये भी पूछते हैं कि when was project tiger launched, so 1973 would be the right answer. याद रखना, तुम एक साल अगर तुमने याद कर लिया IWPA का कि Indian wildlife protection act 1972 में लॉन्च हुआ, उसी में प्लस वन कर देना, तुमको प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च हुआ ये इसका साल याद रखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। Indian Wildlife Protection Act was launched in 1972 and Project Tiger was launched in 1 year right after that, 1973. Alright students, here we go. So 1973 में ये लॉन्च किया गया, माफ कीजिएगा, ये लॉन्च किया गया, ठीक है, कलम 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 कलम, बिल्कुल 1973 में, 1972 के एक साल बाद। Tiger is one of the key wildlife species, थोड़ा भाषण लिखा है, टाइगर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। यहां से जो येलो लाइन से मैंने ये जो किया है ये इंपॉर्टेंट है, was under threat due to poaching for trade, shrinking habitat, depletion of prey base. हाँ, जो नोट्स <coughs> ये जो पीपीटी जो मैं यूज कर रहा हूं, ये पीपीटी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, ठीक है। वहां पे आप जाकर के इजीली इसको डाउनलोड कर देंगे। चैप्टर की एनसीईआरटी की अपडेटेड पीडीएफ्स भी मैं वहां पे डाल दूंगा। ऑलराइट, और अगर किसी को ये लग रहा है कि नहीं नहीं सर शायद अपनी टेलीग्राम फॉलोइंग बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप ग्रुप मत ज्वाइन कीजिएगा, बिना ज्वाइन किए किए भी आप कोई मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं। ऑलराइट, वहाँ पे एक इंटीग्रेटेड एक यूनिफॉर्म चैनल बन जाता है और वहाँ पे जो भी आते हैं वो स्पेसिफिक स्टूडेंट्स ही आते हैं, तो उसके लिए वो चीज़ बनाई गई है, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ये अगर प्रेजेंटेशन आपको नोट्स के फॉर्म में सेम पीपीटी आपको दी जाती है, ये सारे पॉइंट्स मैंने खुद टाइप किए हैं, ये क्रिस्प पॉइंट्स हैं, और साथ ही साथ जो जो मैं बीच में लिख रहा हूँ वो भी इसमें सेव हो जाता है। कुछ चीज़ें नहीं भी सेव होती है पर मैक्सिमम चीज़ें सेव हो जाती हैं, तो वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी, ठीक है। Tiger is one of the key wildlife species in the faunal web, was under threat due to poaching threat. अब यहाँ येलो से जो है इंपॉर्टेंट है, टाइगर थ्रेट में क्यों था, क्यों प्रोजेक्ट टाइगर टाइगर्स को बचाने के लिए उनकी जनसंख्या गिर रही थी, है ना, टाइगर पॉपुलेशन जो है वो डिक्लाइन हो रही थी। लेकिन क्यों डिक्लाइन हो रही थी, इसका एक कारण है साहब यहाँ पे पोचिंग, ठीक है।
पोचिंग ट्रेड के लिए लोग टाइगर्स बेचते थे यहाँ वहाँ। श्रिंकिंग हैबिटेट, टाइगर्स को रहने के लिए जैसी कंडीशंस चाहिए वो बहुत कम जगहों पर आपको मिल रही है, उनके जंगल काट के उनको भगाया जा रहा है। डिप्लीशन ऑफ प्रे, जिसको लॉस ऑफ फूड भी मैंने बताया था कि अगर हिरण कल को जंगल में कम हो जाएगी तो टाइगर्स क्या करेंगे, शहर में आने लगेंगे, क्योंकि उनको खाना चाहिए। भूख तो इंसान से बर्दाश्त नहीं होती साहब, जानवर भी है, उनको भी भोजन का अधिकार है। Depletion of prey, growing human population, human population भी इंपॉर्टेंट है। जैसे माफ कीजिए, जैसे जैसे हाँ जैसे जैसे इंसानों की आबादी बढ़ती जाएगी उनको रहने के लिए ज़्यादा घर चाहिए होंगे, तो जंगल काटते रहेंगे, जंगल कम होते रहेंगे। Use of their bones in traditional medicine, ठीक है। टाइगर स्किन भी आपने देखी होगी, कई लोग बहुत गर्व से बोलते हैं शेर के या लेपर्ड के, उसका बहुत गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए। सो टाइगर का की स्किन का यूज होता है बहुत सारे प्रोडक्ट्स, स्पेशली क्लोथ्स या गारमेंट्स बनाने में। On top of that tiger के बोन्स का, या बोन्स और बॉडी पार्ट्स लिख सकते हैं, उसका इस्तेमाल होता है बहुत सारी ट्रेडिशनल मेडिसिन बनाने के लिए। ये मेडिसिन हो सकता है इफेक्टिव हो, पर सिर्फ मेडिसिन अपने बेनिफिट के लिए किसी जानवर को इतना दुख देना ये अनुचित बात है। ऑलराइट, तो ये है। साथ ही साथ वो बताते हैं tiger conservation was not only as an effort to save an endangered species, क्योंकि प्रोजेक्ट टाइगर तब लाया गया जब हमारे देश के नेताओं ने ये रियलाइज किया कि टाइगर हमारा राष्ट्रीय पशु है, लेकिन उसकी आबादी बहुत कम है, बहुत मतलब मैं कहूँगा कुछ हजारों में या शायद उससे भी कम टाइगर्स हो गए थे। तो उनको लगा यार अब नहीं किया तो ये कैसी, मतलब क्या रह जाएगा कि इंडिया कहता है कि टाइगर जो है, हालांकि भारत का सम्मान सदा है, भारत को आशीर्वाद है, देवों की भूमि है, लेकिन उन्होंने तब लॉन्च किया जब ये ऑलरेडी एंडेंजर्ड कैटेगरी में थे, यानी कि थोड़ा भी और कम होते तो एक्सटिंक्ट हो जाते। और हाँ, ये भी जान लो कि टाइगर्स को कम करने में हमारा कंट्रीब्यूशन नहीं था, तुम पे जो 200 साल रूल करके गए उनका था। भारत में चीता भी बहुत हुआ करते थे, वो अंग्रेजों से पहले जो शासक आए थे वहां से, तुर्की से और तुर्कमेनिस्तान से, तो उनको क्या था, उनको ना पेट पालने का बहुत शौक था। चीता काफी अच्छे पेट्स बन सकते हैं, जिनको नहीं पता, चीता उतने फ्यूरियस नहीं होते और बहुत ओबीडियंट होते हैं। इनफैक्ट डॉग्स की तरह काफी लॉयल भी होते हैं। डॉग से ज्यादा लॉयल होते हैं यानी ये तो मैं नहीं कहूंगा, इतना मुझे आइडिया भी नहीं है, पर चीता भी कंसिडरेबली काफी लॉयल होते हैं और काफी ओबीडियंट होते हैं। तो लोग चीता को पेट के तौर पे इस्तेमाल करने लगे थे, तो चीता को लोग जंगलों से घसीट के शहर में वो कितना जिएगा, तो ये प्रॉब्लम्स हुई। साथ ही साथ अंग्रेजों को लगता था भारत तो जंगल है, यहाँ के लोग बेवकूफ़ है जो पेड़ों की पौधा को पूजा कर रहे हैं, पौधों की पूजा कर रहे हैं, जानवरों को भी मान रहे हैं इतना। अब आप सेक्रेड ग्रोव्स में पढ़ोगे, कई इलाके ऐसे हैं कि हम लोग ही कहते हैं गांव वाले कि इस जंगल में मत जाओ, ये जंगल पवित्र है, क्यों गंदा करना। अब उस समय के जो आजकल जो ब्रिटिश हैं, ऋषि सुनक जी जहाँ के प्राइम मिनिस्टर है, वहाँ के देश के लोगों को वो लॉजिक समझ में नहीं आता था। आज समझ में आ रहा है लेकिन तब समझ में नहीं आता था। तो उनको शिकार खेलने का बहुत शौक था, तो बहुत सारे टाइगर्स इन्होंने मारे थे, ठीक है। नाइन्थ हिस्ट्री में एक चैप्टर था Forest सोसाइटी एंड कॉलोनियलिज्म, उसमें एक फोटो थी, किसी को याद होगी या नहीं पता नहीं, कि एक जनरल था और उसके पेड़ के मतलब पाँव के नीचे लाइन से 6-7 टाइगर पड़े हुए थे, तो उन्होंने बहुत ख़राब किया। खैर, तो हम ये प्रोजेक्ट टाइगर कब लाए? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 72 के एक साल बाद 1973 में। टाइगर एक एंडेंजर्ड स्पीशी है, उसे बचाना था। टाइगर एंडेंजर्ड क्यों हुआ? पोचिंग की वजह से, उसके बोन्स का और बॉडी पार्ट्स का इस्तेमाल किया जाता था मेडिसिन बनाने के लिए। On top of that tiger की हंटिंग काफ़ी होती थी, ह्यूमन पॉपुलेशन ग्रो होती थी। दो इंपॉर्टेंट कारण किसी भी जानवर के कम होने के, loss of habitat and loss of food. उसका प्रे जो है, loss of prey and loss of food, loss of habitat, ये सारी हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, ये सारी चीज़ें थी। टाइगर स्किन का भी यूज हो रहा था, उसकी स्किन के लिए भी लोग उसको मारते थे। अब tiger conservation was not only an effort to support, to save an endangered species but also preserving biotypes of sizable magnitude. देखिए बायोटाइप मतलब क्या होता है कि एक, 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 एक तरीके से एक पूरा जोन होता था, उसको भी प्रोटेक्ट करके रखना है। टाइगर्स अगर इस पा-, 50 किलोमीटर के जोन में पाए जाते हैं तो उस बायोटाइप को, उस जोन को मेरे को बचा करके रखना है, नहीं तो वो जोन खर-, खत्म हो जाएगा तो टाइगर तो जाएंगे, प्लस अब टाइगर जाएंगे तो उस जोन में अगर इंसान जाएंगे तो टाइगर के साथ साथ उस जोन में रहने वाले और जो स्पीशीज हैं वो भी खत्म हो जाएंगे। तो थ्रेट सिर्फ टाइगर को नहीं है, टाइगर के साथ सब लोगों को थ्रेट है। क्यों? टाइगर अपनी जगह से हिला तो टाइगर से जो डिपेंडेंट है वो हिल जाएंगे। अगर, अगर मान लो, अब ये एग्जाम्पल उतना रिलेटेबल नहीं है, उतना लॉजिकल भी नहीं है, पर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, सांप हर, हर चूहे को मानो सांप ही मारता है। अब अगर सांप खत्म हो जाएंगे तो क्या होगा, चूहे इतने बढ़ जाएंगे कि उनको कंट्रोल करने वाला कोई नहीं होगा। तो किसी की पॉपुलेशन को कंट्रोल कभी-कभी वाइल्ड लाइफ में मारना भी जरूरी है कि उनकी पॉपुलेशन कंट्रोल होगी, नहीं तो इनकी पॉपुलेशन दे गो बर्सर्क, हर जगह चूहे चूहे, हर जगह हिरण हिरण, तुमको <laughs> समझ रहे हो। तो टाइगर एक लिमिटर की तरह काम करता है कि कई स्पीशीज को टाइगर और वो जो वाइल्ड एनिमल्स है वो अपने जीवन के लिए, अपने पेट भरने के लिए मार के उनकी पॉपुलेशन को एक सर्टेन कंट्रोल में रखते हैं। हाँ, अगर टाइगर्स की पॉपुलेशन बढ़ गई तो भी प्रॉब्लम है कि अब हंटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। तो हर चीज़ को एक बैलेंस में रखना होता है। Alright, Jim Corbett national park, last वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है साहब। Jim Corbett national park UK, यानी कि लंदन नहीं, Uttarakhand. Jim Corbett national park Uttarakhand, Sundarban West Bengal में, और बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश। बांधवगढ़ एक बार पूछा गया है, ठीक है। इस तरीके से cbse ने क्वेश्चन पूछा था कि Bandhavgarh national park is famous for which animal, तो लोगों को लगा ये कोई भालू वालू होगा। <laughs> बांधवगढ़ नहीं, नहीं, Bandhavgarh is basically for tiger. ये बुक में दी गई, इनफैक्ट बुक में कुछ टाइगर रिजर्व्स भी दिए हैं, जैसे सरिस्का टाइगर रिजर्व, ठीक है, और टाइगर रिजर्व्स का नाम दिया गया है। फिलहाल मैं सिर्फ सरिस्का लिख रहा हूं क्योंकि अभी 3-4 टाइगर रिजर्व का नाम दिया है, 3-4 नेशनल पार्क्स का, तो बच्चा भी क्या याद करेगा। तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है Sariska, if I am not wrong Periyar भी था शायद उसमें, राइट।
हाँ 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 Periyar tiger reserve, Sariska tiger reserve, in fact Sariska wildlife sanctuary है, माफ कीजिएगा, Sariska wildlife sanctuary, Manas tiger reserve, Periyar tiger reserve, ठीक है। तो Sariska is not a tiger reserve, Sariska is a wildlife sanctuary, ठीक है। सरिस्का इज अ डब्ल्यू एस, यानी कि Sariska is a wildlife sanctuary, Periyar tiger reserve, ये सब कुछ इलाके हैं जो काफी ज्यादा फेमस है टाइगर्स के लिए। आप अगर मुझसे पूछें कि सर हमें क्या याद रखना है, तो याद रखना अगर कभी मैप में भी मार्क करने आता है, ठीक है, इस चैप्टर के मैप वर्क की वीडियो मैं अलग से डालूंगा। शुभम सर का और eduhap का फ्लो ऐसे ही है कि कोई अगर, अगर उस चैप्टर का मैप वर्क नहीं है तो नहीं आएगा। कोई चैप्टर की वीडियो आई, उसके एनसीईआरटी और इंटेक्स्ट क्वेश्चंस की वीडियो आएगी, और साथ ही साथ क्या होगा, उस चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई मैप वर्क होगा जो cbse ने अपने सर्कुलर में दिया है कि ये पॉइंटर्स पूछेंगे, तो उस चैप्टर में वैसे कोई पॉइंटर्स होंगे तो उस चैप्टर की स्पेसिफिकली डेडिकेटेड मैप वर्क की भी वीडियो आएगी, ठीक है। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में है, याद रखना, ये कई लोगों को पता भी नहीं होता। जिम कॉर्बेट एक एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने भरोसा रखा कि अंग्रे-, भारत जो है वो सही दिशा में है, भारत अगर जानवरों की पूजा करता है तो सही है, जानवरों को ऐसे मारना सही नहीं है, ये अवेयरनेस लेके आए थे। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है? उत्तराखंड में। Sundarban national park is in West Bengal and Bandhavgarh is in Madhya Pradesh. उसके अलावा पेरियार टाइगर रिजर्व हो गया या फिर सरिस्का वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी, ये सब चीजें आप देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल तो बस तीन ये याद रखिएगा। क्या क्या हमने देखा, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तर, अभी याद करना है जिम कॉर्बेट नेशनल, ये एक पॉइंट भी लिख सकते हो, Jim Corbett national park in Uttarakhand. और क्या था सर याद नहीं आ रहा सर, वो सरिस्का पेरियार याद आ रहा है, लिख दो। सरिस्का वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी में भी टाइगर्स हुआ करते थे, प्रिजर्व किया जा रहा है, पेरियार टाइगर रिजर्व भी है। और क्या था जिम कॉर्बेट, सर एक बांधवगढ़ आपने बताया था, बांधवगढ़, सर बांधवगढ़ कहाँ पे याद नहीं आ रहा, सोच के देखो सर नहीं याद आ रहा है, मध्य प्रदेश में शायद प्रोबेबली। सुंदरबन कहाँ पे, वेस्ट बंगाल में। Jim Corbett national park for tigers specifically is in Uttarakhand, Sundarban national park is in West Bengal और Bandhavgarh national park is in Madhya Pradesh. Absolutely project tiger यहाँ पे क्लियर हो गया। अब यहाँ तीन झाड़ आपको दिख रहे हैं, अब आप क्लासिफिकेशन ऑफ Forest के ऊपर आएंगे, ठीक है। क्या है types and distribution of forest, या इसी को मैं कहता हूं अपनी भाषा में क्लासिफिकेशन ऑफ Forest. कि साहब अब जानवरों के ऊपर तो बहुत बात कर ली, मैंने स्पेसिफिकली तीन जानवरों के नाम भी आपको याद कराए थे, ठीक है, उनके लोकल नाम क्या, चिनकारा आपको याद होगा, चिंकारा, चिंगारी, चिंगारी से खेलोगे तो कोर्ट में जाना पड़ सकता है। चिंकारा इज फॉर काला हिरण, ब्लैक बक, ठीक है। एक गोदावन था for the great Indian bustard, और हांगुल, हांगुल किसके था, कश्मीरी स्टैग साहब, क्या रॉयल स्टैचर होता है उनका, है ना, और जो सींग उनकी होती है साहब उसके तो क्या ही कहने, ठीक है। तो हांगुल, कश्मीर, हांगुल, चिंकारा और गोदावन, ये नाम मत भूलिएगा, ठीक है, ये तीन पूछे जा सकते हैं, तीन ही है तो आप याद रख सकते हैं।
Types and distribution of forest. अब Forest को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है? The forest and wildlife resources are owned और managed by the government through forest और अदर डिपार्टमेंट्स। बकवास पॉइंट है, लेकिन बुक में भी लिखा है तो समझ जाओ। वो कहते हैं कि देखो जितने भी जंगल हैं वो किसी इंसान की संपत्ति नहीं है। हाँ, तुम अगर 10 किलोमीटर जमीन खरीद के उस पर जंगल उगाओ तो अलग बात है, लेकिन जितने भी जंगल देश में है वो बाय डिफॉल्ट किसकी प्रॉपर्टी है? सरकार की प्रॉपर्टी है, जंगल सरकार के है। अब सरकार उस जंगल को या तो Forest डिपार्टमेंट के थ्रू मैनेज करती है, सरकार का एक अलग सा विभाग है वन के लिए, वन विभाग है ना, वन वनी वन मतलब हिंदी वाला वन, जंगल विभाग, ठीक है, तो या तो उससे करती है या बाकी डिपार्टमेंट से मैनेज करती है। जैसे एक जंगल है साहब, वहाँ पे सोने की बहुत सारी खान है, तो माइनिंग डिपार्टमेंट वहाँ मैनेज करेगा ना, तो वो वो सारी चीज़ें यहाँ पर होती है। हाँ, एक जंगल है जहाँ पे एक बहुत पवित्र मंदिर है, यहाँ पे मंदिर काफ़ी काफ़ी बनाए गए हैं, कई तो तोड़े गए थे पर कई है जो बचे हुए हैं। कितने तोड़ोगे? बहुत सारे मैंने ऐसे मंदिर देखे हैं जो जंग जो पहाड़ों के ऊपर है, उन मंदिरों की अपनी एक कहानी है, उस कहानी को मतलब व्यक्त करने वाले लोग आज भी थोड़े मोड़े हैं जो बताते हैं कि नहीं ये कहानी है, पर आजकल की जनरेशन सबूत मांगती है। अब वो लोग सबूत कहाँ से लाएंगे जो साहब डर करके जिनको भगा दिया गया वहाँ से, वो कहाँ से आपको अब सबूत, वो जिसका घर जलाया जा रहा हो उसके पास क्या समय होगा क्या कि वो कहीं कागज का सबूत अपने घर से पेटी से ढूंढने जाएगा, क्योंकि घर तो जल रहा है, वो घर में जाएगा तो भी सबूत जुटाएगा क्या वो? अरे समझ रहे हो यार, तुम थोड़ा समझा करो ये सब चीज़ें। सो, अब जैसे कोई जंगल है, वहाँ पे कोई मंदिर है, तो वहाँ पर्यटक मतलब बहुत सारे लोग आते जाते होंगे, तो वहाँ पे Forest डिपार्टमेंट के साथ साथ और कौन डिपार्टमेंट है, और विदेशी लोग भी आते हैं तो टूरिज्म डिपार्टमेंट भी वहाँ पे काम करेगा, है ना। और साथ ही साथ क्या वहाँ पे जो आपका जो रोड एंड नेटवर्क मिनिस्ट्री है वो भी सड़क बनवाएगा, क्यों, इंपॉर्टेंट मंदिर है। जैसे माँ वैष्णो देवी कटरा कश्मीर में जो है, माँ वैष्णो देवी पहाड़ों के ऊपर एक गुफा है, आज उसकी महिमा बहुत है। तो पहले वहाँ जाने के रास्ते नहीं होते थे। मैंने मैं गया था कुछ समय पहले, मैंने किस्से सुने हैं कि लोग पेड़ पकड़ पकड़ के चढ़ते थे। आज कितनी रास्ते बना दिए गए हैं, हेलीकॉप्टर से भी लोग जाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे रास्ते बनाए गए हैं, रास्ते में दुनिया भर की दुकानें, बहुत अच्छी फैसिलिटी है। गुफा की महिमा और वो उस वो उन पिंडों से ऊष्मा और ऊर्जा वही निकलती है। वहाँ जाने के बाद ना, मतलब एक तो पहाड़ की ऊंचाई पर है, तो पहाड़ पे जाने के बाद ना आपका बड़े से बड़ा दुख आपको छोटा लगने लगता है। क्यों? क्योंकि आपको समझ में आता है कि इस विशाल समाज और इस धरती के आप कुछ नहीं हो, आपका एग्जिस्टेंस इतना नहीं मायने रखता। कल को आप गायब भी हो जाओ तो ये संसार चलता रहेगा। कितने महान लोग आए हैं देखो इतिहास में, और कितने गए, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये माया ही ऐसी है।
हम बिहार में कभी-कभी लोग सत्संग वगैरह में गाते हैं, काहे माया में भुलाइल बड़ा तोता हो, ई खोता छोड़ जाए के पड़ी, सगरी स्वार्थ खा स्वार्थ खातिर नीमन बाउर होता हो। यानी कि माया में मत भुलाओ, ये खोता छोड़ के जाना पड़ेगा। स्वार्थ खातिर नीमन बाउर, अच्छा बुरा जो होता है वो अपने स्वार्थ के लिए हो रहा है। <laughs> और वहाँ पे, और वहाँ कटरा में वहाँ वैष्णो देवी के यहाँ जाके फिर वो जो मातृत्व का भाव है, फिर वो, वो भी उमड़ता है। जो एक माँ है, उस मातृत्व का भाव आता है अंदर से। मातृत्व का भाव मतलब संतान का। तो मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं कहना ये चाहता हूँ कि अब जो जंगल है, ज़रूरी नहीं है कि जंगल पे को सिर्फ Forest डिपार्टमेंट ही हैंडल करेगा। या तो Forest डिपार्टमेंट हैंडल करता है या और भी मिनिस्ट्रीज हैं जो उस जंगल को हैंडल करती हैं। सो, यही वहाँ पे लिखा गया है कि the Forest और wildlife resources are either owned by the forest department, are either managed by the forest department और by other departments through government. ठीक है, इतना आपको याद रखना है। अब हमने जंगलों को तीन आधारों पे बांटा है। मैं ये शॉर्ट में इसके पॉइंट्स लिखे हैं मैंने अलग से। Unclassed forest, reserve forest, protected forest. Unclassed forest, reserve forest और प्रोटेक्टेड Forest. ठीक है, देखते हैं क्या है। रिजर्व Forest मोर देन, ये दो क्रिस्प प्रिसाइज पॉइंट्स है, इतना ही याद रखना है साहब आपको, फालतू क्यों, फालतू का शुभम सर नहीं पढ़ाते। More than half of the forest in a country reserve forest. 50% से ज्यादा जंगल कौन से हैं साहब? वो है रिजर्व Forest वाले। ये बेस्ट क्वालिटी जंगल होते हैं, बेस्ट, ज्यादा घने होते हैं, ज्यादा अच्छे अच्छे पेड़ होते हैं, यहाँ पे वाइल्ड लाइफ ज्यादा रिच होता है, सबसे टॉप क्वालिटी के जो जंगल होते हैं, ठीक है, वो रिजर्व Forest में आते हैं, इसीलिए इनको मोस्ट वैल्यूएबल भी समझा जाता है। Protected forest 1/3 of the total forest area, याद रखिएगा ये मोर देन 50% है, मोर देन हाफ है ना, more than half of the forest are reserve forest. These are the best kind of the top notch, the top quality, best kind of forest, and therefore they are often considered as the most valuable forest. ठीक है, apart from that, protected forest is 1/3 of the total forest area and they are protected from further depletion. देखिए शब्द से समझिए, प्रोटेक्टेड Forest यानी कि उसको प्रोटेक्ट किया गया है। This marker is protected, कि मैंने इसको प्रोटेक्ट करके रखा है। प्रोटेक्टेड Forest को किस चीज से प्रोटेक्ट किया जाता है? फर्दर डिप्लीशन से, कि देखो ये वो जंगल है जिनको काटा गया है एक टाइम पे, पर और मत काटो, अब वो खत्म हो जाएंगे। जैसे project tiger, tigers are protected project tiger से, तो ऐसे protected forest they are protected. जंगल को क्यों, Forest को क्यों प्रोटेक्ट करना है? फर्दर डिप्लीशन से, कि पहले ये जंगल 10 किलोमीटर एरिया में था, फिर लोग काट काट के काट काट के जंगल की जमीन छेक के जानवरों को भगा भगा के घर बनाते और जंगल 4 किलोमीटर का हो गया, 3 किलोमीटर, अब क्या खत्म कर दोगे 2 और 1 पे? नहीं, तो इसको प्रोटेक्टेड Forest घोषित कर दो कि साहब जितना ज-, काट करके जमीन यूज कर ली गई है जंगल की वो ठीक है, लेकिन और अब इस जंगल को छोटा नहीं किया जाएगा और नहीं काटा जाएगा। So protected forest are more than are around 1/3 One third of the total forest area, and these forest are protected from what? These are protected from दो वर्ड्स, फर्दर डिप्लीशन। ठीक है, उसके अलावा साहब अब, अब आप आ जाइए रिजर्व Forest के ऊपर, सॉरी रिजर्व Forest हो गया, और हाँ रिजर्व और प्रोटेक्टेड ये जो जो Forest है इन दोनों को मिला दोगे तो reserve plus protected forest is equal to permanent forest या land under permanent forest. Permanent forest यानी कि वो जो साहब हमेशा जंगल रहेगा, मतलब, मतलब जंगल वहां हमेशा रहेगा, आप उसका कुछ नहीं कर सकते। रिजर्व Forest को सरकार ने प्रोटेक्शन दिया है, वहां का एक तिनका भी आप नहीं तोड़ सकते। ठीक है, रिजर्व Forest वो जंगल हमेशा रिजर्व का रिजर्व रहेगा, एक पूरा पचास किलोमीटर के एरिया में जंगल है, रिजर्व कर दिया, वो रिजर्व का रिजर्व है, रिजर्व Forest हो गया। प्रोटेक्टेड Forest एक टाइम पे काटा गया होगा, but they are protected from further depletion. Reserve और प्रोटेक्टेड Forest दोनों को अगर ऐड कर दिया जाए कि ये जो मोर देन फिफ्टी परसेंट है और ये जो वन थर्ड है, इन दोनों को ऐड कर दिया जाए तो रिजर्व प्लस प्रोटेक्टेड Forest दोनों को मिला करके जो जंगल होते हैं उनको कहा जाता है land under permanent permanent forest. तो अगर वो आपसे पूछे परमानेंट Forest क्या है, या कभी परमानेंट Forest का जिक्र इस चैप्टर में हो रहा हो, ठीक है, या परमानेंट Forest का आपको नाम पता हो, तो परमानेंट Forest यानी कि रिजर्व Forest और प्रोटेक्टेड Forest को मिला करके परमानेंट Forest या लैंड अंडर परमानेंट Forest एक ही बात है। ऑलराइट, अनक्लास्ड Forest के बारे में बात करते हैं साहब जी। अनक्लास्ड Forest क्या होते हैं? Forest belonging to both government and private individuals और सर्टेन कम्युनिटी। देखिए, जिसका आधिपत्य या जिसकी ओनरशिप जिसको बेटर तरीके से आप कहे, वो दोनों के पास होती है, सरकार के पास भी होती है और प्राइवेट इंडिविजुअल्स या कम्युनिटीज के पास भी। सर आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि बाय डिफॉल्ट भारत में जितने भी जंगल हैं उनके ऊपर भारत सरकार का आधिपत्य होगा, भारत सरकार के जंगल हैं। अब यहाँ पे प्राइवेट इंडिविजुअल्स, देखो बेटा, मानो जंगल में ऑयल, तेल की खान है, अब सरकार ने सोचा कि यार देश की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, ऑयल सिक्योरिटी के लिए कुछ तेल तो निकालना पड़ेगा, तो अब वहां पे कुछ रिफाइनरीज को कुछ जमीन सरकार बेचेगी, बेची, बेचना गलत वर्ड होगा, कॉन्ट्रैक्ट पे ये सब दिया जाता है। तो कॉन्ट्रैक्ट में टेम्परेरी आप सेल करते हो कि आपका दस साल का कॉन्ट्रैक्ट है तो दस साल के लिए जमीन आपकी, बाद में वापस सरकारी मालिक होगी। तो आपको अब प्राइवेट इंडिविजुअल्स को, प्राइवेट कंपनीज को भी थोड़ा शेयर यानी कि उसकी ओनरशिप थोड़ी देनी पड़ेगी। जब तक ओनरशिप नहीं दोगे कोई बड़ी कंपनी आकर के वहां से ऑयल या वहां पे जो भी नेचुरल रिसोर्स है उसको एक्सट्रैक्ट नहीं करेगी। देखो, या तो सरकार ये तय करे कि नहीं हम हमको इसको नहीं यूज करना है, भले ही यहाँ पे कितना ही सोना या तेल क्यों ना हो, इस जंगल को हम नहीं काटेंगे, इसको ऐसे का ऐसा रहने देंगे। या सरकार ये तय करे कि इसको थोड़ा सा यूज कर लेते हैं और ताकि इससे हमारे देश के डेवलपमेंट में काम आए, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब क्या है कि कुछ जंग, अब उस पर सरकार का भी आधिपत्य है, साथ ही साथ प्राइवेट इंडिविजुअल्स भी आ गए। प्लस कई बार ऐसा होता है कि कोई बहुत बड़ा सेठ था, उसकी बहुत ज़्यादा ज़मीन थी, काम पे जमींदार हुआ करते थे अंग्रेजों के ज़माने में, तो उनकी ज़मीन थी, उस पर जंगल उगाया, वो सरकार का भी है और वो इनका भी है। तो जब क्या होता है, जब गवर्नमेंट के पास भी ओनरशिप है, सरकार भी उस जंगल की मालिक है और मालिकाना अधिकार किसी प्राइवेट इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल या कंपनी के पास भी है। प्लस कम्युनिटीज भी आती हैं इसमें। जैसे मानो कि जंगल है, सरकार का ही है, लेकिन अब वहाँ आदिवासी रहते हैं। अब उस आदिवासी से पूछोगे कागज़ दिखाओ तुम कब से रह रहे हो, प्रूफ दिखाओ, लाइट बिल भरते हो क्या? <laughs> और लाइट बिल भरते होंगे वहाँ पे नहीं, तो उनका भी तो है वो वो तो साहब आपकी सरकार पाँच दस साल पहले बनी होगी, वो तो पुश्तों से वहाँ रह रहे हैं। उन्होंने आपने किससे वो ज़मीन खरीदी, वो उसी ज़मीन पर पैदा हुए, उनको खरीदने की क्या ज़रूरत है। तो अब सरकार ये तो नहीं कर सकती ना कि नहीं नहीं देश में जितना भी जंगल है वो तो सरकार का ही है, तुम लोग कैसे रह रहे हो, भागो यहाँ से, नहीं। तो उनका भी जंगल पर अधिकार होता है। कल को मेरे को जंगल काटना है तो उनकी परमिशन लेनी पड़ेगी, और वो मानते भी हैं तो मुफ्त में नहीं मांगेंगे, बहुत मुआवजा देना पड़ेगा मुझे उनको। क्लियर है? सो अनक्लास Forest यानी कि क्या, अनक्लास Forest हमने देख लिया, reserve forest more than 50%, best quality of forest, ठीक है, permanent forest around one third, protected from further depletion, reserve plus protected forest is equal to permanent forest, ये सब हमने देख लिया। अनक्लास्ड Forest में हम क्या देखते हैं कि forest belonging to government as well as private individuals और to certain communities, these forest are known as, where the ownership belongs to government and private individuals or certain communities as well, these forests are known as unclassed forest. ठीक है, इन Forest को क्या कहा जाता है, अनक्लास्ड Forest. ये जो कम्युनिटीज होती हैं ये अक्सर ट्राइबल्स की होती है, वो वही पैदा हुई हैं, बेसिकली यही लिखा है। जैसा मैंने बताया, जो जहां पर पैदा हुआ है साहब उसकी, उसका भी उस जमीन पर अधिकार तो है ही। ठीक है, ये कई बार होता भी है, कई लोग आपके देश में नेपाल या बांग्लादेश से बॉर्डर टाप के भाग के आते हैं, है ना। पाकिस्तान से तो हमने अच्छी फेंसिंग की है, लेकिन नेपाल या स्पेशली बांग्लादेश से वेस्ट बंगाल में काफ़ी लोग भाग के आते हैं। तो उस केस में क्या होता है, वो दस बीस साल चुपके से रह गए, वहाँ की गवर्नमेंट ने सपोर्ट कर दिया। बाद में सरकार का भी लॉ होता है कि अगर आप काफ़ी एक लंबे चौड़े टाइम से किसी ज़मीन पर रह रहे हैं तो उस ज़मीन पर अब आपका भी एक तरीके से अधिकार होता है। इसका कई लोग दुरुपयोग भी करते हैं इस तरीके से। ठीक है, क्लियर है। तो हमने तीन तरीके के Forest देख लिए। ठीक है, we saw unclassed forest, reserve forest, protected forest, इन दोनों को मिला करके परमानेंट Forest बनाया जाता है। Alright, great. Types and distribution of forest में अब ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। Which state, ये बुक में दिया है, which state has the highest area under permanent forest. याद रखिए कौन सा स्टेट ऐसा है जिस जिसमें परमानेंट Forest सबसे ज्यादा है। परमानेंट Forest क्या होता है, जिसमें रिजर्व Forest भी है, आरएफ लिख रहा हूं मैं, और जिसमें प्रोटेक्टेड Forest भी, पीएफ। रिजर्व Forest और प्रोटेक्टेड Forest मिला करके जो टोटल एरिया है वो परमानेंट Forest है। भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें परमानेंट Forest सबसे ज्यादा है, तो वो है मध्य प्रदेश, है ना। Madhya Pradesh has the highest area under permanent forest. As well as अगर वो आपसे पूछते हैं अनक्लास्ड Forest, भारत का ऐसा कौन सा इलाका है जहां पे अनक्लास्ड Forest, वो Forest जिस, जिस वो Forest जिनके ऊपर कंट्रोल गवर्नमेंट के पास भी है, प्लस कुछ प्राइवेट इंडिविजुअल्स और ट्राइबल्स या कुछ लोकल कम्युनिटीज के पास भी, ऐसे Forest सबसे ज्यादा कहां पर है? तो कोई स्पेसिफिक स्टेट नहीं है, majority of north eastern states and parts of Gujarat. दोस्तों अगर शुभम सर कह रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट है तो वो इंपॉर्टेंट है, क्लियर है? हाँ, majority of north eastern states and part of Gujarat, यहाँ पे सबसे ज्यादा अनक्लास्ड Forest है। लैंड अंडर परमानेंट Forest सबसे ज्यादा कहां पर है? मध्य प्रदेश में। ऑलराइट स्टूडेंट्स, देख लो एक बार और, बस इसको बस याद करना है, इसमें ज्यादा समझाने लायक नहीं है। इंपॉर्टेंट कंजर्वेशन एफर्ट्स, अब हमने किस किस तरीके से कंजर्व किया है, ठीक है, हमने अपने वाइल्ड लाइफ को, अपने पेड़ पौधों को, अपने जंगलों को, Forest और वाइल्ड लाइफ को किस किस तरीके से बचाया है। Chipko movement, sacred grove, social forestry, ये तीन चीज हम यहाँ पे पढ़ेंगे। शुरुआत करेंगे हम चिपको मूवमेंट से, ठीक है, then we'll come to sacred groves and then we'll come to ultimately come to social forestry. Alright, let's start with Chipko movement. A movement launched by the people of the Himalayas, Himalayas ऐसे हिमालयास कई लोग बोलते हैं, विदेशी लोग, हिमालयास, ठीक है। A movement launched by the people of the Himalayas as their fight bono against deforestation, as the fight was against deforestation, ठीक है। They stood hugging the trees, hence got its name, ठीक है। इसकी इमेजेस भी है, अगर मैं आपको दिखाऊं तो प्रोबेबली आप उससे बेटर रिलेट कर पाओगे। सेक्रेड ग्रोव्स पे हम आ गए, शायद सेक्रेड ग्रोव से ही शुरू किया है इन्होंने, उसके बाद हाँ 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 हाँ, ये इमेज, हाँ ये इमेज अच्छा है, ठीक है। चिपको मूवमेंट इन हिमालयास जिसका जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है। ये औरतें जो हैं यहाँ पे, अब कई बार पेड़ के जो तने होते हैं, मैं इस साइड में आ जाता हूँ ताकि आपको इमेज बेटर दिखे। कई बार पेड़ के तने बहुत मोटे होते हैं, ट्रंक बहुत मोटा है, तो एक आदमी उसको ढंग से पूरा गले नहीं लगा पाएगा, तो तीन चार लोग जो हैं ऐसे, जैसे ही औरतें खड़ी हैं यहाँ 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 यहाँ, ये सब खड़े हो जाते हैं कि अब कैसे काटोगे, अब हम भी बीच में हैं, अब कैसे काटोगे। तो this is a classic example जब लोकल कम्युनिटीज़ ने कहा कि साहब आप जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, लोगों ने अपनी आवाज़ उठानी शुरू की, और जब ये लोग जाग जाते हैं तो, तो फिर कुछ नहीं होता। अब बहुत सारे ऐसे लोगों को देखेंगे जो गलत काम करते हैं। इनफैक्ट भगवत गीता का सार भी यही है कि भले ही सामने तुम्हारा गुरु खड़ा हो, तुम्हारे, तुम्हारे, तुम्हारा परिवार खड़ा हो, पर तुम्हारे हाथ नहीं कांपना चाहिए। कर्तव्य पथ से भागूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं, है ना। एक बहुत अच्छी कविता है, if I am not wrong, क्या नाम है उन कवि का, आ, अरे जिन्होंने कविता लिखी थी, हम पंच, हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद्ध न गा पाएंगे, कनक तिल्लियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे, हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे, भूखे भूखे प्यासे कहीं भली है कटक कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। इसे सेवेंथ एट्थ में हिंदी में था, है ना, है ना। तो किसके बारे में बात कर रहे हैं कि पक्षियों को जो कैद करके रखते हैं, कहीं भली है कटुक निबोरी, वो कड़वी निबोरी, वो कड़वा फल पक्षी जो हम जंगल से चुगते हैं वो बहुत बेटर है, ना कि तुम जो पक्षी को पिंजरे में बंद कर दो और सोने की कटोरी में उसको चावल ला के दो, वो चावल नहीं चाहिए हमें, है ना। किंतु यदि पंख दिए हैं तो है ना, उड़ान में विघ्न न डालो, अगर ईश्वर ने पंख दिए हैं तो उड़ने दो, भाई वो कहते हैं। तो खैर, तो वो जो कवि हैं, ठीक है, मुझे उनका नाम ठीक से याद नहीं आ रहा है, उन्होंने ही लिखा था, ठीक है, उनकी काफ़ी अच्छी रचनाएं आपको पढ़नी चाहिए। वरदान मांगूंगा नहीं, कुछ भी हो जीवन में, चाहे अच्छे से अच्छा दिन हो, खराब से खराब दिन हो, खराब दिन में ही तो आपकी परीक्षा की जाती है। आपका मूड बहुत अच्छा है और आपकी मम्मी आपको कोई काम बोले, आपने कर दिया, इसमें बड़ी बात नहीं है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन बड़ी बात नहीं है। श्रेष्ठ कार्य तो वो है जब आपका मूड बहुत खराब है, किंतु फिर भी आप अपने इमोशंस को और जो क्रोध एकदम से गुस्सा आता है उसको सहजता से कंट्रोल कर सकते हो। क्रोध, काम, मोह, ये अच्छी चीज़ें नहीं है। सो, वही वो, वो अच्छे से कहते हैं, वो क्या कहते हैं, Shiv Mangal Singh Suman ji, if I am not wrong, Shiv Mangal Singh Suman ji यही कहते हैं कि कुछ भी हो जीवन में, अच्छे से अच्छा पल हो, बुरे से बुरा हो, कुछ भी हो, कर्तव्य पथ से भागूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं। तो अर्जुन का भी यही था। अर्जुन भगवत गीता का सार भी यही है कि सामने चाहे कोई भी हो, मैं कर्तव्य पथ से नहीं भागूंगा अगर मैं सही हूं। सत्याग्रह में मैंने पढ़ाया था अपने स्टूडेंट्स को, nationalism in India, if the cause is true and the struggle is against injustice, then no amount of physical force is required to fight the oppressor. मतलब आपको लड़ना है अपनी लड़ाई, ठीक है, अगर कुछ गलत हो रहा है समाज में तो आपको लड़ना है, आपको वहाँ पे हथियार नहीं डालने हैं, वरना हर अर्जुन को एक किसी श्री कृष्ण को ज्ञान देना पड़ेगा। और अर्जुन की प्रॉब्लम क्या थी कि वो जिससे लड़ रहे थे वो अपने परिवार वाले हैं। लोग अक्सर समाज से नहीं लड़ते, उन्हें अपने परिवार से लड़ना था। और इसलिए श्री कृष्ण वहां पे अच्छे से उसको समझाते भी हैं अर्जुन को कि शोक के योग्य नहीं उनमें कोई, कि देखो उधर वो जो गंगा पुत्र भीष्म दिख रहे हैं, बहुत महान योद्धा है, वो भी जानते हैं वासुदेव, वो महामहिम भीष्म, वो महागुरु द्रोण, है ना, और वो जो तुम्हारे सगे संबंधी हैं, दुर्योधन तुम्हारा बड़ा भाई है, दुर्योधन की पत्नी तुम्हारी मां समान है, बड़े भाई की पत्नी माता समान होती है, है ना, उन माता माता समान स्त्री भाभी माँ को विधवा हो सकता तुम्हें करना पड़े, क्योंकि भाइयों युद्ध कर रहे हो तो देखो या तो तुम उन्हें मारोगे या वो तुम्हें मार देंगे। <laughs> समझ रहे हो? तो इन लोगों को देखो, अपने सगी संबंधी, अपने मामा, अपने कुल गुरु कृपाचार्य, ये सब तुम्हारे परिवार वाले हैं, किंतु ध्यान से देखो, शोक के योग्य नहीं उनमें कोई, इनमें से कोई शोक के योग्य नहीं है, शोक के योग्य नहीं उनमें कोई, जिनके शोक में तू अकुलाए, पंडितों जैसे बोले वचन और सच्चे ज्ञान से आंख चुराए। देह के दीप में प्राणों की ज्योति, देह के दीप में प्राणों की ज्योति, काल जलाए काल बुझाए, ज्ञानी विचलित होते नहीं, ज्ञानी विचलित होते नहीं, कोई जग में रहे या जग से जाए। ये ज्ञान वो उनको देते हैं। तो इससे हमारे लिए भगवत गीता से उसका एक तो उसका सार बताना पॉसिबल नहीं है, पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम सीख सकते हैं उससे वो डेफिनेटली यही है कि जीवन में जब भी सही और संबंध के बीच में चुनना हो तो हमेशा सही को चुनना चाहिए, ठीक है। तो अगेन चिपको मूवमेंट आपको पता है साहब, वो सारी चीजें उन्होंने की थी, ठीक है। ऑलराइट, चिपको मूवमेंट हिमालयास में हुआ था, जहां पे पीपल हगी स्टार्टेड हगिंग ट्रीज और they started leaning by the tree so that they could not be cut. Deforestation के अगेंस्ट था ये। सेक्रेड ग्रोव्स यानी कि कुछ एरियाज होते हैं, जैसे वृंदावन में निधिवन करके एक है, वहां पे बहुत सारी तुलसी की छोटी छोटी पेड़ है, तुलसी के छोटे छोटे, वहां पे कोई नहीं जाता। लोगों का मानना है कि वहां पे श्री कृष्ण कभी कभी रात, कभी कभी नहीं, रा, हर रात में आके रासलीला करते हैं, और वहां तुम गए, तुमने देख लिया तो या तो तुम वृक्ष बन जाओगे या तत्काल तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी, है ना। तो ये अनुचित बात है, तो वहां पे लोग जाने नहीं देते क्योंकि ये एक रिलीजियस साइट बन जाती है एक तरीके से, सीक्रेट ग्रोव्स जिनको पवित्र माना जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। Social forestry, the practice of forestry on land outside the conventional forest area. देखो जंगल नहीं है लेकिन जानबूझ के तुम जंगल कर रहे हो, जैसे कोई कोई बड़ी कंपनी आ गई, उन्होंने संकल्प ले लिया कि मैं एक हज़ार वृक्ष प्लांट करूंगा। अब हजार पेड़ अगर प्लांट करोगे तो तो, तो जंगल ही हो जाएगा एक तरीके से। मतलब पेड़ तुरंत नहीं उगेंगे, पर दस पंद्रह साल बाद जब वो पेड़ अपनी फुल ग्लोरी में, अगर उनको तुमने प्रोवाइडेड अच्छा केयर दिया फुल ग्लोरी में, तो हजार वृक्ष जहां पर ये सौ है, ऐसे दस गुना और हजार वृक्ष तो, तो जंगल ही है। तो जब आप जंगल छोड़ के कहीं और सोशल कॉज के लिए, इसलिए इसको सोशल फॉरेस्ट्री बोलते हैं कि साहब पेड़ बहुत कट रहे हैं, साहब हवा में बहुत प्रदूषण है, अगर आप सोशल कॉज के लिए अगर खुद जंगल प्लांट करते हो, ऐसा नहीं कि जंगल में ही पेड़ बीज डाल रहे हो, नहीं, जंगल का एरिया छोड़ करके किसी आम एरिया पे खाली जमीन पे अगर तुम जंगल उगा रहे हो तो उसको सोशल फॉरेस्ट्री बोलते हैं। Alright ladies and gentleman, sacred groves के बारे में बात करते हैं। Nature worship is an age old tribal based on the premise that all creations of nature have to be protected. ठीक है, एक ही सत्य है, एक ही है परमात्मा साहब, इस सृष्टि के कण कण में है, समझ रहे हो ना आप।
है ना। तो वही वो कह रहे हैं कि नेचर वर्शिप भारत में हमेशा से होता था। Such beliefs have preserved several virgin forest. Virgin forest का मतलब होता है वो Forest जिसके अंदर कभी भी काट पाट काट पीट नहीं की गई है, कि ऐसा नहीं है कि आदमी नहीं गए हैं, इंसान गए हैं, पर कभी भी उन Forest को काटा नहीं गया है, उनके रिसोर्सेज को उस Forest के यूज नहीं किया गया है, क्योंकि वो पवित्र जंगल माने गए हैं, है ना। जैसे मैंने आपको वृंदावन के निधिवन का एग्जाम्पल दिया, वैसे और भी, वैसे निधिवन में श्योर नहीं हूँ, पर ऐसे मतलब श्योर हूँ पर इस बारे में श्योर नहीं हूँ कि वो जंगल है या नहीं, पर वहाँ पे भी वो भी एक एरिया है, आप सर्च कर सकते हैं। उसी तरीके से बहुत सारे ऐसे जंगल होते हैं जहाँ पे लोग बोलते हैं नहीं इस जंगल की एक माता जी हैं, एक देवी जी हैं, है ना, तो उसकी एक कहानी होती है, तो लोग वहाँ नहीं जाते हैं, भले ही डर से ना जाए, भक्ति से नहीं जाए, तो लोग जाते नहीं हैं। तो ये वर्जिन Forest होते हैं जिनके रिसोर्सेज को, चाहे लकड़ी हो या किसी भी रिसोर्सेज को हमने एक्सप्लॉइट या यूज नहीं किया है। These patches of forest or large parts of large forest have been left untouched by the local people and any interference, uh, with them is banned. Local लोग नहीं अलाउ करते कि इसमें आप मत जाओ, करोगे तो वो लोग आपको आकर के रोकेंगे, क्योंकि उनकी अपनी एक आस्था जुड़ी है उससे, ठीक है। तो ऐसे जंगलों को हम क्या कहते हैं, sacred grove, sacred grove. Sacred शब्द से आपको समझ में आ रहा है, सेक्रेड गेम्स पे मत जाना भाई, सेक्रेड ग्रोव्स, ठीक है। सेक्रेड ग्रोव्स में क्या याद रखना है, हाँ इसमें देखो एक ये भी लिख लो, Mundas and the Santhals of Chota Nagpur region. Chota Nagpur एक प्लेटो है भारत में, जैसे डेक्कन प्लेटो है ना, डेक्कन प्लेटो जितना तो उसकी ग्लोरी नहीं है, लेकिन छोटा नागपुर प्लेटो भी एक इंपॉर्टेंट प्लेटो है, ठीक है। Mundas and the Santhals of Chota Nagpur region worship mahua, ठीक है। मुंडास एंड संथाल, जैसे मुंडास है, मुंडास है, जैसे संथाल्स हैं, कहाँ के, छोटा नागपुर रीजन के, छोटा नागपुर प्लेटो रीजन के पास मुंडास और संथाल्स ये फेमस ट्राइबल ग्रुप्स हैं। ये इनके पास एक महुआ करके पेड़ होता है, ठीक है, महुआ करके एक चैनल भी है, लेकिन तुम महुआ पेड़ समझो, ठीक है। महुआ पेड़ को ये वर्शिप करते हैं और वो एक एरिया में अगर वैसे बहुत सारे पेड़ है तो उस पूरे एरिया में उस छोटे से जंगल को सीक्रेट बना देंगे, वहाँ किसी को जाने नहीं देंगे, ठीक है। This is an example of sacred groves. Community and conservation, हाँ हमने भी कई लोगों को बचाया है, जैसे देखो few steps taken by common people for conservation of the forest and wildlife. लोगों ने, कम्युनिटी ने खुद, यानी कम्युनिटी यानी कि लोगों की, लोगों से ही कम्युनिटी बनेगी ना, उन्होंने कंजर्वेशन किया है, ठीक है। जैसे सरिस्का टाइगर रिजर्व जिसका जिक्र हमने देखा था, सरिस्का टाइगर रिजर्व जो कि राजस्थान में है, इस Sariska tiger reserve in Rajasthan, हाँ let me cross check it, yes Sariska is not a tiger reserve, Sariska is a wildlife sanctuary, माफ कीजिएगा, है ना। मेरी बुक में तो वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी लिखा है, आपकी बुक में सरिस्का टाइगर रिजर्व लिखा है वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी, मेरी बुक में वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी लिखा है। खैर तो जो भी हो, वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी हो या टाइगर रिजर्व हो, सरिस्का जो राजस्थान में है वहाँ villages fought against mining by citing the wildlife protection act. ये किस्सा है जहाँ पे गांव वालों ने क्या किया, माइनिंग के लिए कुछ बड़ी बड़ी कंपनी आ गई होगी, मिनरल माइन करेंगे, बहुत पैसा कमाएंगे, तो लोगों ने विरोध किया, आप इस जंगल को मत काटिए साहब, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, आप ये नहीं कर सकते।
उसके अलावा अलवार डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, कुछ गलती हुई है क्या यहाँ पे, इसको हटाओ, हाँ। Alwar districts of Rajasthan have declared 1200 hectares of forest as the Bhairodev Devak Sanctuary with the view to protect the wildlife against any outside encroachments. Villagers came up with their own set of rules and regulations. मतलब देखो, भैरवदेव देवक सोनचुरी एक बहुत बड़ा नाम है, है ना, तुम भैरवदेव देवक सोनचुरी याद रखना, और या फिर इतना याद रखना कि राजस्थान में 1200 हेक्टेयर, है ना, हेक्टेयर और किलोमीटर अलग अलग होता है, ठीक है, 1200 हेक्टेयर का जो एक Forest है, पता नहीं मेरी हैंडराइटिंग को क्या हो रहा है, माफ़ कीजिएगा। So a forest of around 1200 hectares, किस तरफ है pen, hmm, so a forest of around 1200 hectares का एक जो पूरा का पूरा रीजन है, उस हेक्टेयर में जो जंगल पाए जाते हैं, उन जंगलों को क्या किया गया है, ठीक है, वहाँ पे उन्होंने खुद का रूल, रूल्स एंड रेगुलेशंस खुद के, है ना, खुद के रूल्स और खुद के रेगुलेशंस जो है इम्प्लीमेंट कर दिए, वहाँ पे आप कुछ भी नहीं कर सकते। चिपको मूवमेंट हिमालयास जिसका जिक्र किया गया था वो मैंने आपको बताया ही। तो अभी हम क्या पढ़ रहे हैं सर एग्जैक्टली? अब हम ये पढ़ रहे हैं कि ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स जब आम लोगों ने जंगलों को बचाने के लिए, जानवरों को बचाने के लिए इनिशिएटिव्स लिए हैं। हमने थोड़ी देर पहले देखा, अभी सर पहला एग्जाम्पल क्या था याद नहीं आ रहा है, थोड़ा सोचते हैं। अभी हमने सरिस्का वाला एग्जाम्पल था याद आया, सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या Sariska tiger reserve, Sariska wildlife sanctuary जो राजस्थान में है, वहाँ क्या हुआ, वहाँ पे लोग कुछ माइनिंग कंपनी आके माइनिंग कर रही थी, लोगों ने उनको भगाया, बोला नहीं नहीं, और wild Indian wildlife protection act quote करके माइनिंग कंपनीज को माइनिंग नहीं करने दी। यहाँ हमने क्या देखा, राजस्थान, अगेन राजस्थान ही है, सरिस्का भी राजस्थान, ये भी राजस्थान। राजस्थान के अलवार डिस्ट्रिक्ट में एक जंगल था, ऐसे लिख देना, 1200 हेक्टेयर की एक एरिया थी, उसको उन्होंने एक, अ, भैरवदेव सोनचुरी ऐसा एक एरिया डिक्लेयर कर दिया। भै-, तीन वर्ड है, देवक छोड़ दो, भैरवदेव सोनचुरी डिक्लेयर कर दिया, और उस एरिया में विलेजर्स ने खुद के रूल्स और रेगुलेशंस लगाए जिससे उस 1200 हेक्टेयर के Forest को अच्छे से प्रोटेक्शन मिले और खुद के रूल्स और रेगुलेशंस की तरफ से ऑपरेट कर रहे थे। चिपको मूवमेंट इन द हिमालयास, जहाँ पे लोगों ने पेड़ों को हग करना, गले लगाना शुरू कर दिया, उनके साथ चिपकना, खाना, चिपको मूवमेंट, पेड़ से चिपक गए, चाहे ऐसे चिपके हो या चाहे ऐसे चिपके हो, ताकि कोई उन पेड़ों को काट ना सके। हिमालयास में हुआ था चिपको मूवमेंट, फॉर डिफॉरेस्टेशन के अगेंस्ट हुआ था, अफॉरेस्टेशन के लिए, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन का ऑपोजिट होता है अफॉरेस्टेशन। बीज बचाओ आंदोलन, ये भी आपको एक जॉइंट Forest मैनेजमेंट के ऊपर अलग से क्वेश्चन आता है, ये मैं बताता हूँ। पहले बीज बचाओ आंदोलन देख लो। What is BBA, bachelors of business administration, no, in this case it is बीज बचाओ आंदोलन।
इन मैं पहले बता देता हूँ क्या है। देखो, बीज बचाओ आंदोलन में ऐसा था कि आप फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड, खाद और वो कीटनाशक डाल डाल के, ज़्यादा भी खाद डालोगे ना तो फिर वो ख़राब है आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा। आजकल आपने खबरें नहीं सुनी, इंजेक्शन डाल डाल के है ना वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को। मैं तो ऐसा भी देखता हूँ कि हरी सब्जी में क्या एक पानी लेते हैं बाल्टी में, उसमें हरा कलर डाल के मिलाते हैं और हरी सब्जी डुबो डुबो करके बाहर रखते हैं, एकदम हरा हरा दिखता है। ये बहुत गंदी चीज़ है, धंधा इस तरीके से नहीं किया जाता है, याद रखना। वो कभी फलेगा फूलेगा नहीं। कैसे? यही सत्य है, नहीं है तो करके देख लो उस मार्ग पे चल के। इस सच को हमेशा देखना कि जो हम इस बारे में बात करते हैं ना कि कर्मों का फल घूम करके मिलता है, वो घूम के नहीं मिलता, तुरंत मिलता है। कई लोगों की गलत काम करने की आदत हो जाती है, इसलिए उनको पता भी नहीं चलता, उनको लगता है मैं तो कभी-कभी करता हूँ, नहीं, वो बार-बार करते हैं। आप कोई बिजनेस कर रहे हो तो जब तक उसमें समाज का कल्याण ना हो, आप वो बिजनेस नहीं, तो मेरे कल्याण का क्या, आप अपना प्रॉफिट देखिए, बिजनेस कर रहे हैं तो ऑफकोर्स आप प्रॉफिट कमाएंगे, पर दूसरे का भी नुकसान ना हो, इस सद्भावना से जो बिजनेस किया जाता है वही बिजनेस आगे जाता है। जो स्टूडेंट्स नंबर वन बनने के लिए पढ़ते रहते हैं, ठीक है, हो सकता है बन भी जाए, पर जो दूसरों को नीचा दिखाने के लिए नंबर वन बनते हैं वो ज़्यादा समय के लिए कभी नंबर वन टिके नहीं रहते, क्योंकि उनका मोटिवेशन ही एक्सटर्नल है, दूसरों पे बेस्ड है, दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, दूसरे को कुछ साबित करने के लिए, तो वो बुद्धिमानी नहीं है। जब तक आपके पावर का या मोटिवेशन का सोर्स दूसरों में आपसे बाहर होगा, तब तक आप ज़्यादा, तब तक आप उत्तम मार्ग पे नहीं चल सकते। वो that source should be within, ठीक है। एनीवेज, सो बीज बचाओ आंदोलन में उन्होंने कहा फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड बिना यूज किए ट्रेडिशनल मेथड से, जैसे पहले की जाती थी, सादगी से तुम अच्छा खासा पौधा उगा सकते हो और पैसा भी कमा सकते हो, इकोनॉमिकली वायबल। तो वही वो बता रहे हैं, तहरी और नव, नवदनिया, ये जगहों के नाम है। इन तहरी एंड नवदनिया, यहाँ पे दिखाया गया है, इन तहरी एंड हैव शोन, गलत इंग्लिश लिखी है, तह, इन हटा दो, Tehri and Navdanya have shown that adequate levels of diversified crop, कि अगर चावल उगाया और फिर दाल उगानी है तो बीच में चने वगैरह उगाओ। Diversified crop production without the use of synthetic chemicals are possible and economically variable. फिर भी क्या किसने बना लिखा है यार, ये लिखा तो मैंने ही है, पर वायबल, ठीक है, है ना, मतलब पूरी टाइपिंग हम नहीं करते हैं, एक ड्राफ्ट हम बना करके दे देते हैं, ठीक है, जिसको आप रॉ फाइल भी कह सकते हो, फिर इसकी एक क्रॉस टाइपिंग टीम करती है, है ना, इस तरीके से पीपीटीज बनते हैं। खैर, तो ये वायबल होगा, वेरिएबल नहीं, viable. Tehri and Navdanya have shown that adequate levels of diversified crop production. फिर इसमें भी दो बार क्रॉप प्रोडक्शन है, क्या किया है, किसी एक की नौकरी तो जाएगी आज लग रहा है, <laughs> पता करना पड़ेगा किसने, क्योंकि ये गलतियां रॉ फाइल में तो नहीं थी जो मैंने भी दी थी। खैर, Tehri and Navdanya have shown that adequate levels of diversified crop production without the use of synthetic chemicals are possible and economically viable. ठीक है, यही बता रहे हैं देखो तेहरी और नवदयाना नाम की जगह में कि without using chemical fertilizers and synthetic chemicals, without using chemicals, still if you grow the crops in a diversified manner. Diversified का क्या मतलब है? अलग अलग पौधे उगाओ, ये नहीं कि साल भर चावल ही उगाऊंगा, नहीं, चावल को सर्टेन न्यूट्रिएंट्स चाहिए सॉइल से, चावल सारे न्यूट्रिएंट्स ले लेगा फिर दोबारा चावल कैसे उगाओगे? तो चावल उगाया, बीच में लेजुमिनस क्रॉप्स उगाओ, जैसे दाल उगा दी, चने उगा दिए। लेजुमिनस क्रॉप्स जिनके रूट्स में छोटे छोटे नोड्स होते हैं, उसमें एक बैक्टीरिया होता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है। खैर, तो डाइवर्सिफाइड क्रॉप्स यानी कि अलग अलग तरीके के क्रॉप्स उगाओ। So basically ladies and gentleman, they are trying to tell you that Beech Bachao Andolan BBA it said कि in Navdanya and Tehri, in Tehri and Navdanya कि instead of using synthetic chemicals, if you use natural cropping techniques and if you grow natural crops in a diversified manner, and even then you can, uh, you know grow a lot of crops which are economically viable, you can still uh, be profitable, आप पैसा कमा सकते हो। अब जॉइंट Forest मैनेजमेंट क्या है? India's joint forest management program furnishes a good example for involving local communities in the management and restoration. Involving local communities, क्या? हाँ, involving local communities in the management and restoration of degraded forest. ठीक है, जॉइंट Forest मैनेजमेंट पे जब सवाल आता है तो जॉइंट Forest मैनेजमेंट को सरल भाषा में समझ लीजिए। इसका मतलब ये है कि कोई जंगल है मानो, अब एक गांव है मानो, समझो कोई गांव है, उसके पास में एक जंगल है। अब गांव वाले क्योंकि उस जंगल के पास में रहते हैं तो उस जंगल का चप्पा चप्पा कोना कोना जानते हैं। गांव वाले जानते हैं कि गांव का कौन सा रास्ता जंगल तक जाएगा, कौन सा नहीं जाएगा। गांव वाले जंगल को अच्छे से जानते हैं, जंगल के पास ही रहते हैं ना। अब उस जंगल में मानो कुछ आप कह सकते हो कुछ लोग गैर कानूनी तरीके से लकड़ियों को काट रहे हैं या जानवरों का शिकार कर रहे हैं। अब सरकार वहाँ पे गश्त लगाती है, Forest विभाग वाले जंगल में जाते हैं, उन्हें कोई मिलता नहीं है। तो अब वो लोग क्या करेंगे, Forest विभाग वाले सरकारी कर्मचारी गांव वालों से मदद लेंगे कि साहब देखिए जंगल आपके पड़ोस में है, इस जंगल का सामान आप भी उपयोग करते हैं, आप हमारी मदद कीजिए, कुछ यहाँ पे गैर कानूनी गतिविधियाँ हो रही है इस जंगल में, है ना, तो आप हमारी हेल्प कीजिए ताकि हम इसको कंट्रोल कर सके। अब वो कर देंगे हेल्प, है ना। और इसमें एक अरेंजमेंट होता है, कई बार आदिवासियों की भी हेल्प ली जाती है कि गांव गांव वाले तो चलो जंगल के बाहर गांव में रहते हैं, जंगल के अंदर मानो आदिवासी रहते हैं तो उनकी हेल्प लो। आदिवासी कम्युनिटीज से अगर उनकी लैंग्वेज आपको पता हो या किसी इंटरप्रेटर के थ्रू कम्युनिकेट करो, उनको ये मैसेज कन्वे करो कि हम चाहते हैं आप हमारी मदद करें, आप इस जंगल को अच्छे से जानते हैं, आपको भी कई लोग डोमिनेट करते होंगे, हम आपकी मदद करेंगे, आप हमें बताइए, हमारी हेल्प कीजिए ताकि हम इस Forest को कंजर्व करें, मैनेज कर सके, बाहर से कोई Forest को नुकसान पहुंचा रहा है तो हम उसे रोक सके। ये पहला हो गया। नंबर टू, एक और चीज़ क्या होती है कि जंगल के लोग या गांव के लोग उस जंगल को बेहतर तरीके से जानते हैं। सर ये जंगल धीरे धीरे मर रहा है, ख़त्म हो रहा है, आप बताइए, आप हमें आइडिया दीजिए, हम काम करने के लिए तैयार हैं, हम किस तरीके से इस जंगल को और बेटर कर सकते हैं, कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं।
तो जॉइंट Forest मैनेजमेंट में यही होता है, आप लोकल कम्युनिटीज़ की हेल्प लेते हैं Forest को प्रिजर्व करने में या उसको डेवलप करने में, उसको इरोड होने में या उसके डिस्ट्रक्शन से बचाने के लिए। प्लस इसमें फ़ायदा भी होता है। अब वो आपकी मदद क्यों करेंगे, वो गांव वाले, वो आदिवासी समाज के लोग, तो आप बोलते हो देखो इस जंगल से, इस जंगल की कुछ कुछ लकड़ियाँ जो सरकार काटती है उससे जो सरकार को पैसा मिलता है उसका कुछ परसेंट हम आपको देंगे। तो मुफ्त में फुकट में कुछ नहीं करना है, मुफ्त में नहीं करना है, हम आपको इतने पैसे देंगे ये कि आप इस, आप एक गरिमापूर्ण जीवन जी सको, हम आपको पैसे भी देंगे, कुछ ऐसा नहीं कि लाख दो लाख रुपए देंगे, पर एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ मनी हम, हम आपको देंगे। प्लस भले ही ये रिजर्व Forest हो, लेकिन आप गांव वालों को पूरी छूट होगी कि आप इस जंगल का प्रोडक्ट यूज कर सकें, नॉन टिम्बर, लकड़ी आप नहीं काट सकते। लकड़ी अगर कटवानी, लकड़ी सरकार भी मुश्किल से काटती है, है ना। तो सरकार को या तो सरकार कुछ पैसा देगी या, या ये करती है कि पैसा देती है प्लस बोलती है कि आप लकड़ी छोड़ करके पेड़ को क्योंकि नुकसान मत पहुंचाओ, लकड़ी काटोगे पेड़ को नुकसान होगा, लकड़ी छोड़ करके बाकी अगर Forest का कोई रिसोर्स आपको यूज करना है, जैसे कोई फल तोड़ना है या जड़ी बूटी के लिए कोई पौधा चाहिए, या जंगल के बाहर के हिस्से में जहाँ जंगल इतना घना नहीं है वहाँ पे अपने जानवरों को चरवाने लेके जाना है, तो Forest का कोई भी प्रोडक्ट हो आप यूज़ कर सकते हो साहब, इतनी हम आपको अनुमति देते हैं। थोड़ी छोटी मोटी टहनियाँ तोड़ के दातुन कर लिया उतना भी चलेगा, पर जंगल काटने की अनुमति हम आपको नहीं देंगे, नहीं तो सब लोग अरे चलो जंगल काट काट के लकड़ी बेच बेच के पैसा कमाएंगे, नहीं। तो ये अरेंजमेंट होता है। तो ये पूरा का पूरा joint forest management in a nutshell मैंने आपको समझाया। तो जॉइंट फॉर और जॉइंट Forest मैनेजमेंट की शुरुआत कैसे, अगर मैं आपको समराइज करूं, जॉइंट Forest मैनेजमेंट जब सरकार कुछ लोकल कम्युनिटीज की मदद लेके Forest को मैनेज करती है तभी उसको जॉइंट Forest मैनेजमेंट कहते हैं। जॉइंट Forest मैनेजमेंट क्यों किया जाता है? ताकि Forest को डेवलप किया जा सके या फर्दर डिग्रेडेशन से बचाया जा सके। जॉइंट Forest मैनेजमेंट में दोनों पार्टियों का फायदा होता है, सरकार को हेल्प मिल जाती है Forest के मैनेजमेंट में और इन कम्युनिटीज को कुछ मुआवजा भी मिलता है, कुछ पैसे मिलते हैं, मॉनेटरी बेनिफिट होता है। On top of that timber छोड़ के, लकड़ी छोड़ करके बाकी कोई भी Forest का रिसोर्स ये इनको सरकार परमिशन देती है, आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, जानवरों को मत मारिएगा। एक और चीज जो आपको पता होनी चाहिए कि जॉइंट Forest मैनेजमेंट ये एक इनोवेटिव आइडिया कि जंगल के आसपास रहने वाले लोगों की मदद लेके जंगल को मैनेज करो, ये आइडिया सबसे पहले उड़ीसा की सरकार को आया था। माफ कीजिएगा, किसकी सरकार को आया था? उड़ीसा की सरकार को, ठीक है, Odisha, the government of Odisha. तो joint forest management came into existence since 1988, ये साल भी याद रखिएगा, when the government of Odisha adopted it for the very first time. Local communities helped the government in the managing of forest and in return they are allowed to use resources of forest except timber. Timber मतलब क्या? Timber मतलब wood. लकड़ी छोड़ के आप कोई भी रिसोर्स यूज कर सकते हैं। और सबसे पहले जॉइंट Forest मैनेजमेंट किसने किया था या किसने जॉइंट Forest मैनेजमेंट का रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया था? तो सबसे पहले if, if I am not wrong 1988, right? Yes, 1988 में सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा इन्होंने इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया और उड़ीसा का ये स्टेप बहुत अच्छा लगा, तो धीरे-धीरे पूरे भारत के ऑलमोस्ट सभी राज्य ये चीज़ करने लगे, ठीक है। तो जॉइंट Forest मैनेजमेंट सबसे पहले इसका रेजोल्यूशन किसने पास किया या सबसे पहले इसे किसने ट्राई किया? It was the government of Odisha in 1988। Alright students, अब, अ, जो मैं आपको एक बता रहा था कि मैं आपको एक शॉर्टकट बता दूंगा, चैप्टर आपका ऑलमोस्ट खत्म हो गया है, ऑलमोस्ट क्या पूरा ही खत्म हो गया है। अ, अगर खुदा ना खास्ता आपसे उस स्पीशीज़ के बारे में पूछते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ डिफरेंट स्पीशीज़, तो इसके लिए आप जो शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं, ये किसी कॉम्पिटेंसी एग्जाम के लिए भी आपको काम आता है, नेवर, नेवर और एक ई लगा देना आगे, नेवर ई, ठीक है। तो नेवर शॉर्टकट से आप समझ सकते हैं, ठीक है, जैसे कि एन ई वी ई आर और एक एक्स्ट्रा ई होता है इसमें, नेवर ई, ठीक है। ये आपका शॉर्टकट है। एन से है आपके पास नॉर्मल स्पीशीज, एन से, ई से तीन ई आपको देखने के लिए मिलते हैं। एक तरफ आप लिख सकते हो एंडेंजर्ड, ठीक है, इसको ऊपर ऊपर से बस देख लीजिए, खुदा ना खास्ता कहीं काम आएगा तो, ठीक है। एंडेंजर्ड, एक, एक ई से क्या होगा, एक ई से होता है एक्सटिंक्ट, वी से क्या होता है, वी से होता है वल्नरेबल, आर से होता है रेयर स्पीशीज, और जो लास्ट वाला ई है ब्रैकेट वाला, इससे होता है एंडेमिक स्पीशीज। एंडेमिक स्पीशीज जो किसी सर्टेन ज्योग्राफिक एरिया में पाई जाती है, जैसे क्या, जैसे कि पोलार बियर, वो कहाँ पाया जाएगा, सिर्फ नॉर्थ पोल में पाया जाएगा। जैसे कि निकोबार पिजन, वो अंडमान एंड निकोबार में ही पाया जाएगा। एक सर्टेन ज्योग्राफिकल एरिया है उसी में पाया जाता है। रेयर स्पीशीज, अब इसका चार्ट कैसे होता है, देखो सबसे ऊपर होती है नॉर्मल स्पीशीज, ठीक है, क्या होता है, सबसे ऊपर होती है नॉर्मल स्पीशी जिनकी अच्छी खासी आबादी है। नॉर्मल से नीचे गिरते हो तो आप आते हो रेयर में कि चलो ठीक है कम हो गए हैं, रेयर है लेकिन दिखते हैं। रेयर से भी अगर आपकी आबादी कम हो जाती है तो आप आ जाते हो वल्नरेबल में, ठीक है। और वल्नरेबल से भी अगर आपकी आबादी कम हो जाती है तो आप आ जाते हो एंडेंजर्ड में कि भैया ये तो रेड लाइन है। अब आपकी आबादी कम हो गई तो आप सीधा हो जाओगे एक्सटिंक्ट की, अब आप खत्म हो जाओगे। डायनासोर्स की तरह फोटो दिखा के बताना पड़ेगा कि ऐसे दिखते थे, दिखेंगे नहीं। जैसे Asiatic cheetah, pink headed ducks, these are some examples of extinct species, ठीक है। इसको बस ऊपर ऊपर से देख लीजिएगा, ये नोट्स के फॉर्म में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। Apart from that, uh, let us discuss some questions that I would like to discuss with you, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस मेरे पास हैं यहाँ पे जो मैं डिस्कस करता हूँ आपके साथ, ठीक है। Give me some second, sorry some second गलत बोला, गिव मी अ सेकंड, ठीक है। जैसे एक जनरल क्वेश्चन है, जनरल क्वेश्चन जैसे क्या, write four major reasons for the depletion of forest, या write four major reasons behind deforestation, ये काफ़ी जनरल क्वेश्चन है, इसका कोई सटीक आंसर मैंने आपको याद नहीं करवाया, लेकिन कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे तो इसका आंसर आप अपनी जनरल अंडरस्टैंडिंग से भी लिख सकते हैं, लेकिन कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए अलग अलग हैं, जैसे एक होता है अर्बनाइजेशन, जब काफ़ी ज़्यादा अर्बनाइजेशन होता है, ये अर्बनाइजेशन काफ़ी रैपिड होता है तो कई लोग इसको रैपिड अर्बनाइजेशन भी कहते हैं, है ना। इसी से ग्रोइंग पॉपुलेशन भी रिलेटेड है, जनसंख्या बढ़ रही है तो शहरीकरण तो हर जगह का होगा, ठीक है। पॉपुलेशन लिखा है लास्ट में जो है ये है, ठीक है। माइनिंग एक्टिविटीज़ के लिए होता है। कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ पॉइंट्स आप अपने हिसाब से लिखिएगा। माइनिंग एक्टिविटीज़ के लिए जंगल काटे जाते हैं, ठीक है। सरकार के ही कई बार लार्ज स्केल डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स होते हैं, उसकी वजह से भी डिफॉरेस्टेशन होता है, ठीक है। सरकार के ही कई बार बड़े बड़े लार्ज स्केल डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स होते हैं, उसकी वजह से होता है। प्लस डिफॉरेस्टेशन कई बार मानो Forest फायर हो गया, एनवायरमेंटल पोल्यूशन हो गया, ठीक है, या फिर लोग गैर कानूनी तरीके से जंगल वंगल काटते हैं, ये सब कुछ पॉइंट्स हैं, ये सब कुछ रीजंस हैं, हाँ, आप लिख सकते हो, ठीक है, है ना, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक और जनरल क्वेश्चन है वो मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि राइट सिक्स फैक्टर्स, क्या write six factors which have led to the decline of India's biodiversity, to the, ये भी काफ़ी जनरल क्वेश्चन है। भारत की बायोडाइवर्सिटी जो है उसको कम करने वाले कौन से फैक्टर्स हैं, ठीक है। क्या बायोडाइवर्सिटी को कम करने वाले कौन से छह फैक्टर्स हैं वो आप यहाँ पे देखोगे। जैसे हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, ये एक फैक्टर है, ठीक है। Habitat destruction, over exploitation, environmental pollution, छः नहीं पूछते हैं ऐसे, सम फैक्टर्स डाल देंगे, राइट सिक्स नहीं, राइट सम फैक्टर्स, तीन चार इसमें से याद रख लेना, हाँ, है ना। Habitat destruction, over exploitation, environmental pollution, deforestation, ये सब हो गए इसमें। हम्म हम्म हंटिंग एंड पोचिंग, डिफॉरेस्टेशन, ऐसे कुछ फैक्टर्स हैं, इनको आप थोड़ा डिटेल में लिख सकते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और देख लो, which agency which agency or organization manages the forests in India?
So it is the कौन मैनेज करता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही मैनेज करती है थ्रू Forest डिपार्टमेंट और वेरियस अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स। ऑलराइट, ठीक है, ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप देखते रहिए और बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अलग से मैं भी एक वीडियो में एनसीईआरटी क्वेश्चंस डिस्कस कर लूँगा। तो इसी के साथ ये चैप्टर खत्म होता है, but with a quote I must say जो इस चैप्टर के लास्ट में दिया है गौतम बुद्ध के बारे में, पेड़ के बारे में ये कोट है, ठीक है। 456 बीसी में 487 बीसी यानी कि जीसस क्राइस्ट के पैदा होने से भी करीब 500 साल पहले उन्होंने कह दिया था कि पेड़ बहुत इंपॉर्टेंट है, पेड़ हमेशा जेनरस है, हमेशा सबको देते रहते हैं, पेड़ कभी अपने लिए कुछ नहीं मांगते। इनफैक्ट जो लोग पेड़ को काटने भी आते हैं वो भी उस पेड़ की छाया में रहकर ही उस पेड़ को काटते हैं। तो स्टूडेंट्स, इसी गौतम बुद्ध के कोट के साथ जो आपके टेक्स्ट बुक के लास्ट में भी है, मैं इस चैप्टर को यही अंत करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ज्ञान के साथ गुण भी सीख करके गए होंगे। आपके समय के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Download the app now.